Hello everyone, very good morning. Today is 30th of June and we are here with daily current affairs नई class, monthly current affairs class. Okay. So basically आज क्या होने वाला है, आज हम कुछ भी नया वगैरह नहीं पढ़ने वाले हैं। जो भी चीज़ें हमने पढ़ रखी हैं करीबन उसके 300 साढ़े तीन सौ क्वेश्चन आज हमको सॉल्व करने हैं। This is the plan. तो क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड होंगे, बहुत ओबियस से क्वेश्चन होंगे, आप लोगों ने पहले सुना होगा, पहले देखा होगा। वन लाइनर क्वेश्चन है, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। तो आइए देखते हैं क्या-क्या हुआ इस महीने, जून के महीने, और हमको कौन-कौन से क्वेश्चंस जो हैं वो डिस्कस करने हैं। ठीक है, so nothing doing, only question and answer. तो june 2023 current affairs, यहाँ पे आपसे पहला सवाल पूछा जा रहा है। तो पहला क्वेश्चन है कि which university won the gold medal in women tennis event at Khelo India universities game. तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस वाला जो हुआ, इसमें पूछा जा रहा है कि कौन सा यूनिवर्सिटी ने, अ, वुमेन टेनिस इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है। और मैं देखूंगी कि टॉप थ्री में कौन से बच्चे आंसर दे रहे हैं इस क्वेश्चन का। तो रिकॉर्डेड नहीं है प्रियांशु, बिल्कुल मैं लाइव हूँ और आपका कमेंट भी देख रही हूँ। सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। शिप्रा हैं, सौरभ हैं, स्टडी हैं, निधि हैं, अ, अमित हैं, रुपेश हैं, अनिमेश हैं, बहुत अच्छे हैं। तो कविता का आंसर आ चुका है सबसे पहले, और कविता जी आपका आंसर बिल्कुल सही है। यहाँ पे सावित्री बाई फुले यूनिवर्सिटी इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि दूध दिवस किस दिन मनाया जाता है, वर्ल्ड मिल्क डे किस दिन मनाया जाता है। तो वर्ल्ड, वर्ल्ड मिल्क डे कब मनाते हैं ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में गाइस। तो ये मनाते हैं हम कब, ये हम एक जून को मनाते हैं। यस, सो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे अभी तक नहीं मिला है, सेकंड क्वेश्चन का। थर्ड क्वेश्चन आपके सामने है, अ, पूछा जा रहा है प्रधानमंत्री जय, प्रधानमंत्री जय का मतलब क्या हुआ, जन आरोग्य, है ना। तो इस योजना में जो हेल्थ का योजना है, इसमें आपको पर साल, हर साल एक फैमिली को कितने धनराशि सरकार द्वारा हेल्थ कवरेज में दी जाएगी। तो यहाँ पे सरकार द्वारा इनको मिलेगा पाँच लाख रुपए, ठीक है, पाँच लाख रुपए। कविता का ये आंसर भी सबसे पहले आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि कौन सा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो ऑपरेट होगा, operated the drone for the medical delivery. तो ड्रोन से मेडिकल दवाई और सुविधा, यानी जितने भी मेडिकल की चीज़ें हैं वो ड्रोन के माध्यम से दी जाएगी। ये कौन सा आपका ऑर्गेनाइजेशन है ऐसा करने वाला? तो ये ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है गाइस?
फ़की यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल है। Very good, Fakeeh university hospital, हाँ तो निधि का आंसर आ चुका है इसका, एक्सेलेंट। चलेंगे नेक्स्ट, हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा, कौन सा ऐसा स्टेट ऑफ इंडिया है, कौन सा ऐसा राज्य है भारत में जो कि एशिया का सबसे बड़ा क्लस्टर है डेवलपमेंट स्कीम को लॉन्च करने में, डेवलपमेंट स्कीम को लॉन्च करने में, ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। यस, तो this you have to tell in the comment section guys. तो ये कौन सा स्टेट है कि हम यहाँ पे एशिया का सबसे बड़ा क्लस्टर डेवलपमेंट स्कीम खोल रहे हैं, ये महाराष्ट्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, आपने बताना है कि इसे किस तारीख, ठीक है, किस तारीख को आपको आ, साल में मनाया जा रहा है। विश्व खाद्य सुरक्षा सेवेंथ ऑफ जून इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखेंगे कि कहाँ पे where was India Sri Lanka defence symposium cum exhibition held on seventh of June. तो भारत और श्रीलंका, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहा ये, भारत और श्रीलंका के बीच में सिंपोजियम हुआ था, भारत और श्रीलंका के बीच में सिंपोजियम हुआ था और ये आपका सेवेंथ ऑफ जून को कंडक्ट कराया गया था। कहाँ पे हुआ ये, दिस इज योर क्वेश्चन. तो ये हुआ है आपका कहाँ, कोलंबो में हुआ है, ठीक है। तो ये कहाँ हुआ है, कोलंबो में इस सिंपोजियम को किया गया है, इसको आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए कि आईएनएस के बारे में है, इंडियन नेवल शिप के बारे में है। क्वेश्चन इज कि जून 2023 में, जून 2023 में कौन सा इंडियन नेवी वॉरशिप है जो कि डरबन गया, ठीक है, डरबन कहाँ पे है, साउथ अफ्रीका में है, ताकि हम 130वां एनिवर्सरी मना सकें। गांधी जी को जब रेलवे स्टेशन से बाहर निकाला गया था, है ना, पीटर पीटर मैरिट्सबर्ग में, तो हमने उस चीज़ को फिर से कॉमरेट किया है, क्योंकि उस दिन से ही गांधी जी जो हैं वो एक्चुअली महात्मा बने थे, उस दिन से ही उन्होंने जन के लिए काम शुरू किया था, जनता के लिए। तो ये आईएनएस त्रिशूल है जो कि इसको कॉमरेट करने के लिए वहाँ गया था। नेक्स्ट हम देखेंगे माहिर के बारे में। माहिर क्या है, mission on advanced and high impact research. तो बेसिकली पूछा जा रहा है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या ये बिजली क्षेत्र के लिए उन्नत प्रौद्योगिकी का आयात करेगा, या बिजली क्षेत्र में उभरती हुई जो टेक्नोलॉजीज़ है, प्रौद्योगिकी हैं, उसको विकास और तैनात करने के लिए है, बिजली क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए है, या दुनिया भर में बिजली निर्माण इकाई की स्थापना के लिए है।
ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो है वो डेवलप करेगा और डिप्लॉय करेगा इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ को आपके पावर सेक्टर में, बिजली के सेक्टर में। बिम्स्टेक काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, आपसे पूछा जा रहा है बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ है? ठीक है, बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ है? भारत में तो नहीं है। तो बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है गाइस? तो ये बांग्लादेश में है। फाइन। नेक्स्ट हम देखेंगे कि खरीफ क्रॉप को हम एमएसपी देते हैं। खरीफ क्रॉप को हम एमएसपी देते हैं, जैसे कि मेज़ हो गया, राइस हो गया। एमएसपी को क्यों दिया जाता है? ताकि हम फार्मर्स को एक रेम्यूनरेटिव प्राइस दे सके, यानी किसान को लाभकारी मूल्य दे सके, प्रदान कर सके, या फिर हम फार्मर का जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसकी लागत को कम कर सकें, या फिर हम ज़्यादा से ज़्यादा जो विधिकरण है क्रॉप्स का, टाइप्स हैं, डाइवर्सिटीज़ हैं, उसको बढ़ावा दे सकें, या डिक्रीज़ कर सके overall, overall food grain production. तो हम क्या क्या करते हैं कि किसानों को एक लाभकारी मूल, मूल्य प्रदान करते हैं। भारत में एक व्यक्ति मेट्रो मैन के नाम से बहुत ज़्यादा प्रचलित हैं, आपको इनका नाम बताना है, थोड़ा सा स्पीड को बढ़ाना है गाइस। तो यहाँ पे इनका नाम क्या है? ई श्रीधरन, ठीक है, पढ़ाया हुआ है metro man in India. Next question आपसे पूछा जा रहा है एक्सरसाइज इकोविरीन के बारे में। भारत और मालदीव साथ में मिलके एक्सरसाइज इकोविरीन करते हैं, कभी इधर होता है कभी उधर होता है। तो ये जो बारहवां संस्करण है ये कहाँ हुआ है? भारत में हुआ है। Next question, very normal normal questions you are getting, ठीक है, जो भी पूरे मंथ, अ, तैनात रहे हैं क्लास में वो बहुत आराम से बना लेंगे। और अगर आपने ये सारे क्वेश्चंस बना लिए यानी कि आपका वन टू लाइनर का तो प्रिपरेशन अच्छे से हो गया है, है ना, current affairs को लेके। Who is the chairman of UPSC in 2023? तो ये बहुत बार पढ़ चुके हैं, डॉक्टर मनोज सोनी यूपीएससी के चेयरमैन हैं और यूपीएससी के बारे में आप ऑल इंडिया सर्विसेज के बारे में पढ़ते हैं, है ना। नेक्स्ट हम देखेंगे कि where is the third framework working group meeting under India G twenty presidency. तो वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग हुई है, भारत अभी अध्यक्ष है, तो ये वर्किंग ग्रुप की मीटिंग केरला में हुई है, ठीक है। कोविन प्लेटफॉर्म के बारे में आपने सुना है, ये क्या है? क्या ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है? क्या ये सरकार द्वारा चलाने वाला कोविड वैक्सीन प्लेटफॉर्म है? क्या ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है? या वेदर ब्रॉडकास्टिंग है? तो कोविड का ये प्लेटफॉर्म है। Very normal easy question. Next हम देखेंगे कि, अ, मुरली श्री शंकर के बारे में आपने सुना है न्यूज़ेज में, तो न्यूज़ेज नहीं न्यूज़ में, तो न्यूज़ में आपने इनके बारे में सुना है कि इनको तीसरा पायदान मिला, थर्ड प्लेस इनको मिला पेरिस डायमंड लीग में। क्वेश्चन है कि ये किस खेल से एसोसिएटेड हैं?
तो मुरली श्री शेखरन जो हैं वो क्या खेलते हैं? वो लॉन्ग जंप करते हैं, लॉन्ग जंप से एसोसिएटेड है। Who was the first women junior hockey Asia hockey Asia Cup in 2000? Who won the first women junior hockey Asia Cup in 2023? 2023 में जो पहली बार women junior hockey Asia cup हुआ है इसको भारत ने जीत लिया है। नेक्स्ट हम देखेंगे फ्रेंच ओपन 2023 किसने जीता है? तो फ्रेंच ओपन 2023 जीतने वाले हैं नोवाक जोकोविच। अगला क्वेश्चन है कि world day against child labour, तो आर्टिकल नंबर 23 को हम याद करते हैं, 24 को याद करते हैं, बेसिकली 24। तो चाइल्ड लेबर के खिलाफ जो थीम रहा है वो क्या रहा है इस बार? तो इस साल चाइल्ड लेबर के खिलाफ थीम है social justice for all and child labour, ठीक है, social justice for all and child labour. Next question आपसे पूछा जा रहा है कि vice president of finance and chief financial officer at Harvard University in June 2023। तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में जून 2023 में कौन बन चुके हैं चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर और वाइस प्रेसिडेंट? तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है रितु कालरा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है guys, not fair, your your speed of giving answers is is not acceptable. थोड़ा सा और स्पीड को बढ़ाइएगा, थोड़ा सा और कोशिश कीजिए कि हम और स्पीड में आंसर दें, चीज़ों को कैटर करने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चंस आपके सामने हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं, नॉर्मल क्वेश्चंस हैं, कहीं ज़्यादा दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ओपन एआई करके एक कंपनी है, जैसे आपका मेटा कंपनी है वैसे ओपन एआई है। इसमें सैम एल्ट एल्टमैन न्यूज़ में रहे हैं, ये इसके सीईओ हैं, ठीक है, सैम एल्टमैन। नेक्स्ट हम देखेंगे पहली ऐसी भारतीय महिला, फर्स्ट इंडियन, फर्स्ट, आप देखिए India's first female Hajj flight. तो यहाँ पे महिलाएं जो हैं वो क्या कर रही हैं, हज जा रही हैं। और भारत की तरफ से ऐसा फर्स्ट फ्लाइट करने वाला कौन है? तो एयर इंडिया एक्सप्रेस है, जो कि महिलाओं को हज लेकर जा रहा है, ऑल महिला ग्रुप है इसमें। अगला क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है आपसे, Where was International Shooting Sports Federation Junior World Cup 2023 held? तो international ISSF junior world cup 2023 कहाँ हुआ है? ये हुआ है जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा साइक्लोन है जो कि बहुत severe cyclone, very severe cyclone storm हुआ जून में, ये अरेबियन सी में हुआ। तो ये साइक्लोन आप सभी को पता है बिपरजॉय, बांग्लादेश ने नाम दिया था, इसका मतलब होता है डिजास्टर।
अगला क्वेश्चन, व्हाट कैन, ठीक है, what can the RuPay prepaid forex card be use for? तो हम जो रुपे प्रीपेड फॉरेक्स कार्ड आया है उसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या भारत के अंदर किसी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए, क्या एटीएम से कैश विड्रॉल करने के लिए, या पॉइंट ऑफ सेल यानी कि जहाँ से भी आप सामान खरीद रहे हैं, तो यहाँ पे हम सभी चीज़ें के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। चंद्रयान थ्री को हम कब लॉन्च करने वाले हैं? चंद्रयान थ्री मिशन जो है ये जुलाई 2023 में होने वाला है लॉन्च। नेक्स्ट हम देखेंगे कि आपसे पूछा जा रहा है भारत, फ्रांस और यूएई के बीच में मेरी टाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज शुरू हो चुका है गल्फ ऑफ ओमान में। ये सात जून 2023 से शुरू हुआ है। आपको बताना है कि कौन सा आईएनएस इसमें पार्टिसिपेट करेगा। ये आईएनएस तारकश है, आईएनएस तारकश है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि अग्नि प्राइम मिसाइल, अ, सात जून 2023 को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है। आपको बताना है ये किस ऑर्गेनाइजेशन ने किया है, तो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन करेगा इसको? तो ये डीआरडीओ ने ही इसको बनाया है, विकसित किया है, डेवलप किया है और डिस्कवर किया है, मतलब इस पर रिसर्च किया है, तो इन्होंने किया है। इंटरनेशनल डे फॉर योगा, वसुधैव कुटुंबकम, तो वसुधैव कुटुंबकम इसका थीम है, इक्कीस जून को हम मनाते हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में। दो हज़ार चौदह में अनाउंस हुआ था, इस बार हम नौवीं बार इसको मना रहे हैं दो हज़ार पंद्रह से, right. Next question, which country will, कहाँ पे होगा मिस वर्ल्ड दो हज़ार तेईस? तो मिस वर्ल्ड दो हज़ार तेईस का कंपटीशन भारत में होने वाला है। नेक्स्ट है कि चिनार क्रॉप इन कश्मीर को अभी पूछा जा रहा है, who recent, recently assumed command of the Chinar Corps। तो चिनार कॉर्प्स एक, अ, गु-, गुट है, ठीक है, और इसका कमांड किसको मिला है? तो इसका कमांड मिला है लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाई को। अगला क्वेश्चन गाइस, करण है हमारे साथ, सुमित हैं, प्राची हैं, अंजलि हैं, रुपेश हैं, जिया हैं, केशव हैं, अनिमेश हैं, सभी का आंसर आ रहा है, रेगुलर बेसिस पे आ रहा है। सो ये this is a good way you can check yourself also कि आप कितने सही आंसर्स दे रहे हैं, कितने गलत आंसर्स दे रहे हैं। अभी तक हमने कितने क्वेश्चंस कर लिए हैं, तो करीबन अब हम थर्टी फाइव क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि गोल्ड मेडल किसने जीता है, how many gold medals India won, India ने कितने गोल्ड मेडल्स जीते हैं अंडर सेवनटीन एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस बिश्केक में, ये किर्गिस्तान में हुआ है। भारत ने सिर्फ एक गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है।
नेक्स्ट हम देखेंगे रेसलिंग में। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि which which Indian women double, ये अभी मैंने कल ही आपको बताया है, double has won world table tennis, table tennis contender tournament जो कि हुआ है अभी तुनिस में। यहाँ पे कौन से भारतीय महिला की जोड़ी जीती है? तो ये मुखर्जीज हैं, ठीक है, सुतीर्था मुखर्जी और आइकिया मुखर्जी ने इसको जीत लिया है। Next question, she has overcome which unique challenge और कंडीशन। तो पूछा जा रहा है कि दीक्षा डगर, दीक्षा डगर ने चेक्स चेक्स लेडीज ओपन जीत लिया, ये गोल्फ का टाइटल है। और दीक्षा डगर जो है वो एक्चुअली दिव्यांग थी, तो इन्होंने हियरिंग, इनको सुनने में दिक्कत थी, तो इसको ओवरकम करके इन्होंने कौन सा जीता है? चेस, मतलब चेकोस्लोवाकिया पहले आपने नाम सुना होगा, अब चेक रिपब्लिक है। तो यहाँ पे इन्होंने लेडीज़ ओपन 2023 गोल्फ टूर्नामेंट जीता है। तो आपसे पूछा जा सकता है दीक्षा के बारे में, दीक्षा जी के बारे में, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे कि कितने लोगों को, how many people are expected to perform Hajj in Saudi Arabia this year. Saudi Arabia कितने लोग जाने वाले हैं? तो दो मिलियन है ना, टू मिलियन। अभी ट्वेंटी नाइन्थ को ही हमने बकरीद सेलिब्रेट की है, तो ये दो मिलियन लोग सऊदी अरेबिया में हज जाने वाले हैं, मक्का मदीना जाने वाले हैं, राइट। ईपीएफओ, ईपीएफओ का फुल फॉर्म क्या है? Employees provident fund, employees provident fund EPFO का फुल फॉर्म है। ग्रीस में प्रधानमंत्री जी ने मतलब वहाँ पे प्रधानमंत्री बने हैं, कौन बने हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। Who has been re-elected as the prime minister of Greece in recent parliamentary election. तो रीसेंट पार्लियामेंट्री इलेक्शन में ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? इनका नाम है क्यारिकॉस मित मित्सोटाकिस, ठीक है। सो आपको इसको थोड़ा सा याद रखना है, मित्सोटाकिस, टाकिस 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 करके याद रख लीजिएगा कि ग्रीस आप खाते हैं तो वहाँ ग्रीस आप जाते हैं तो वहाँ पे आप टाकिस खाते हैं, कुछ ऐसा याद करके मित्सोटाकिस याद रख लीजिएगा, बार बार बोलिएगा याद हो जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी जी को अब्दुल फताह अल सीसी जो कि इजिप्ट के प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने वहाँ के सबसे हाईएस्ट ऑनर से इनको यहाँ पे नवाजा है, सम्मानित किया है इनको। तो हाईएस्ट वहाँ पे जो अवार्ड है वो उसका नाम क्या है? उसका नाम है ऑर्डर ऑफ नाइल, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है कि भारत का जो बूस्टर वैक्सीन है जिसका नाम है जेमकोवैक ओम, इसको डिज़ाइन किया गया है कोविड नाइन्टीन वेरिएंट को, कोविड नाइन्टीन के किस वेरिएंट को टैकल करने के लिए? तो कोविड नाइन्टीन के हमने किस वेरिएंट को टैकल करना है? ओमिक्रॉन को टैकल करना है, ओमिक्रॉन को। तो अभी तक हमने 40 क्वेश्चंस कर लिए हैं। आप बताइए, कुछ कुछ बच्चे जो हैं वो रेगुलरली आंसर दे रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चंस के आंसर कभी सही होंगे कभी गलत होंगे, मैक्सिमम आप लोगों के अभी तक सही हैं, I I can see that in the comment section, ठीक है। नाम मैं नहीं ले रही हूँ क्योंकि फिर एक बच्चा बोलेगा मेरा नाम नहीं लिया।
तो इसको कंटिन्यू रखते हैं, है ना। 40 आप बता दीजिएगा आपका कैसा रहा परफॉर्मेंस, क्या लगता है 40 में आपके कितने सही हैं कितने गलत हैं। तब तक हम और कुछ क्वेश्चंस करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हम आज एक्चुअली 300 का टारगेट लेकर चल रहे हैं कि 300 प्लस क्वेश्चंस हम कर लेंगे, है ना। स्पीड जो है वो मॉडरेट रखा है मैंने, बहुत तेज़ नहीं बहुत स्लो नहीं, फाइन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे कि आपको, आपने काफ़ी बार इस चीज़ के बारे में सुन लिया है, वैगनर, है ना। मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था कि रशिया में वहाँ की प्राइवेट मिलिट्री, जिसको आप मर्सनरी मिलिट्री कहते हैं, इसने पुतिन पे हमला करने की बात कही और ये खुद पुतिन के बावर्ची रह चुके हैं, है ना, और पुतिन के शेफ़ रह चुके हैं, ठीक है। शिप्रा, आपका नाम भी लिया मैंने। पोल सिस्टम में काफ़ी टाइम लग जाता है गाइस, तो इसीलिए मैंने इसको इस तरह रखा है, है ना। तो यहाँ पे आप देखिएगा अलेक्जेंडर लुकाशेंको जो है ये बेलारूस के, बेलारूस के प्रेसिडेंट हैं, फाइन। व्लादिमीर पुतिन के बारे में आपको पता है ये रशिया के हैं। उसके बाद आप सेर्गेई शोइगु के बारे में भी आपने नाम सुना होगा, ये डिफेंस मिनिस्टर है रशिया के। और वैगनर ग्रुप के हेड कौन है, तो येवगेनी प्रिगोजिन इनके हेड हैं, आपने सुन लिया है ये बात। नेक्स्ट हम देखें बाल सहायता पुरस्कार 2023, इसको हिंदी कैटेगरी में दिया गया है और आपको बताना है कि हिंदी कैटेगरी में ये किसको मिला है, ठीक है। बाल साहि-, साहित्य पुरस्कार, लिटरेचर के लिए पुरस्कार है, ये मिला है सूर्यनाथ सिंह को। सूर्यनाथ सिंह ने ये पुरस्कार जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखें, कौन सा ऐसा बैंक है जो कि in Apple planning to collaborate with to offer Apple card, तो एप्पल कार्ड आने वाला है और बैंक से जनरली नहीं आता है, ये एच डी एफ सी बैंक के साथ बात कर रहा है। एच डी एफ सी का मर्जर भी हो चुका है, 1 जुलाई से अफेक्टिव है। इंटरनेशनल ओलंपिक्स डे कब मनाते हैं ये बता सकते हैं क्या आप? International Olympics day, international Olympic day हम मनाते हैं 23 जून को। करंट सीईओ कौन है अमेजॉन के? करंट सीईओ जो अमेजॉन के हैं इनका नाम क्या है? इनका नाम है Andrew Jassy. Andrew Jassy CEO है अमेजॉन के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा आपके टीवी स्क्रीन पे। हम्म, ठीक है, तो ये आपसे पूछा जा रहा है कौन सा ऐसा कंपनी है जो प्लान कर रहा है कि ये इन्वेस्ट करने वाले हैं in chip assembly and testing facility, ये गुजरात में। तो ये कंपनी कौन सी है? माइक्रोन है।
मोटो जीपी होने वाला है, ये भारत का सबसे फास्टेस्ट मोटर बाइक रेस है और ये नोएडा में बेसिकली होने वाला है। ये भारत में आप देख सकते हैं, इसको किया जाएगा। नेक्स्ट आप देखेंगे प्रधानमंत्री किसान योजना का स्कीम का पर्पस क्या है? क्या हम किसानों को एक इंश्योरेंस कवरेज देना चाहते हैं? क्या हम किसानों को फिनेंशियल सपोर्ट देना चाहते हैं ताकि वो एग्रीकल्चर के उपकरण खरीद सके, इक्विपमेंट्स खरीद सके? क्या हम ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रैक्टिस करना चाहते हैं? क्या हम मॉनेटरी अमाउंट जो फार्मर्स को देना है उसको बैंक में डायरेक्टली ट्रांसफ़र करना चाहते हैं? तो हम क्या कर रहे हैं, एक्चुअली हम छः हज़ार रुपये इनको दो दो हज़ार रुपये करके तीन किश्तों में दे रहे हैं। Next question, world squash cup 2023 ये कहाँ पे हुआ? स्क्वैश क्या होता है, जैसे लॉन टेनिस खेलते हैं तो उसी तरह से सामने कोई प्लेयर नहीं होता है, उसमें हम वॉल से खेलते हैं, है ना। तो वॉल से ये स्क्वैश जो है ये भारत में ही होने वाला है। यूएस का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र कौन है? तो यूएस में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र का नाम क्या है? जेक सुलिवन इनका नाम है, ठीक है, इनका नाम क्या है? जेक सुलिवन। नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है नीट यूजी एग्जाम को कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इसमें अभी इसका रिजल्ट इसने डिक्लेयर किया है। ये ऑर्गेनाइजेशन भी काफ़ी न्यूज़ में रहता है। तो ये ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है? तो एनटीए ने इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया और रिजल्ट डिक्लेयर किया, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, है ना, national testing agency, right, okay, very good very good. यहाँ पे हम देखें जीईएम, ठीक है, जीईएम, ये जीईएम क्या है? तो जीईएम के बारे में आपको क्या पता है? क्या ये ऑनलाइन शॉपिंग होता है इसमें, क्या यहाँ पे आ, सामान या सर्विस का खरीद बिक्री होता है, या फिर यहाँ पे ये सोशल मीडिया है गवर्नमेंट ऑफिसेज के लिए, या फिनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम है। तो जीईएम क्या है? तो ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है ताकि यहाँ पे हम गुड्स एंड सर्विसेज, तो बेसिकली ये ई मार्केट है, गवर्नमेंट का क्या है, ई मार्केट है। तो आप सरकार मतलब यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज का खरीद बिक्री कर सकते हैं। हमने राजा फेस्टिवल मनाया, तो राजा फेस्टिवल हम किस स्टेट में मनाते हैं? राजा महोत्सव को हम मनाते हैं कहाँ? तो उड़ीसा में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि कौन सा एरोस्पेस कंपनी है जिसने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ ताकि हम फाइटर जेट इंजन लेकर आ सकें। तो ये कंपनी कौन सी है? ये कंपनी है जीई एरोस्पेस, ठीक है, general electrics aerospace. Next, Sajid Mir के बारे में आपको पता है कि भारत चाहता है कि इसको ग्लोबल टेररिस्ट बना दिया जाए। आपको वन टू सिक्स सेवन जो रिजोल्यूशन है यूएन का उसके बारे में पता है, और ये भी पता है कि जब भारत कोशिश कर रहा है कि इसको ग्लोबल टेररिस्ट बनाया जाए तो चाइना इसको ब्लॉक कर दे रहा है।
ओके, नॉर्थ इंडिया का हम स्किन बैंक लेकर आ रहे हैं और नॉर्थ इंडिया में पहली बार ऐसा स्किन बैंक बनेगा, तो लोग जिनकी, जिनका निधन हो जाता है वो अपना स्किन भी डोनेट कर सकते हैं। और मान लीजिए कि किसी का स्किन जल गया है, कट गया है और उनको ज़रूरत है ट्रांसप्लांट की, तो सफदरजंग हॉस्पिटल न्यू दिल्ली में स्किन को डोनेट किया जा सकता है। भारत में सबसे डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन कहाँ पे है? ये हावड़ा मेट्रो स्टेशन है, सबसे डीप बनाया गया है इसको। यूनाइटेड नेशन का यूनाइटेड नेशन हेडक्वार्टर्स जो न्यूयॉर्क में है, यहाँ पर योगा सेशंस को लीड किसने किया? तो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने यहाँ पे योगा सेशंस को लीड किया है। यस, दिवांशु, दिशा, गोविंद, सोनम, प्रियांशु, कविता, करण, अनिमेश, नीतीश, चांदनी, निशा, स्टडी लवर, आयुष, प्राची, सौरभ, कविता, अनुराग, चांदनी, बहुत बढ़िया। इसी तरह से आप आंसर दीजिए। रुपेश, निशा, जिस, श्रेया डॉली, जिसका छूट गया है नाम, अभी और आएगा नाम, डोंट वरी। तो ऑन बीस जून दो ऑन बीस जून, बीस जून को क्या हुआ कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने UIDAI के, unique identification authority of India. इन्होंने ही आपका आधार कार्ड बनाया है, तो ये अमित अग्रवाल बने। नेक्स्ट हम देखेंगे कि भुवनेश्वर में 19 जून 2023 को क्या हुआ कि इंडियन एथलीट ने क्रिएट किया एक एशियन शॉटपुट रिकॉर्ड। तो ये इंडियन एथलीट जो हैं, न्यू एशियन शॉटपुट रिकॉर्ड, ये याद रखिएगा इनका नाम, ठीक है। तो तजिंदर सिंह, तजिंदर तजिंदर पाल सिंह तूड़ इनका नाम है, ठीक है। तो तूड़ से याद रखिएगा please, Tajinder Pal Singh Toor. United Nation General, United Nation Security Secretary General, United Nation के जो सेक्रेटरी जनरल है ये कौन बने हैं? तो ये आपको पता है कि एंटोनियो ग्यूटेरस जो हैं वो सेक्रेटरी जनरल हैं। टेस्ला के सीईओ कौन है? इजी क्वेश्चन, एलॉन मस्क जो है टेस्ला के सीईओ हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसे इंडियन प्लेयर हैं जो कि फर्स्ट फर्स्ट इंडियन बन गए हैं, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप 2023 में। तो ये चाइना में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। आपने बताना है कि ये कौन से इंडियन प्लेयर हैं जिन्होंने जिन्होंने ये जीता है, जिन्होंने इसको जीता है, तो आप बताएंगे। तो ये इनका नाम क्या है, राइट? तो ये इनका नाम है भावनी देवी, ठीक है, Bhavani Devi, Bhavani Devi, Bhavani Devi, Bhavani Devi. Okay guys, just give me.
बच्चे लिख रहे हैं बैटरी डाउन, मेरा बैटरी डाउन नहीं हुआ है, ठीक है। I am back, right guys. मैं तो चेक करी थी कि आप लोग का बैटरी डाउन हुआ है कि नहीं। अभी आ रही है आवाज़? The voice is clear, the video is clear. Hello everyone, yes, everything is fine, I am back. हाँ, मैं, मैं प्रैंक कर रही थी, मैं चेक कर रही थी कि आप लोग का कहीं बैटरी तो नहीं डाउन हो गया है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ना ऐसे वो ऐसे आवाज़ का टोन भी सेम ही है। तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, साढ़े आठ बज चुके हैं, आप सभी लोग उठ जाइए और, अ, ऐसे सुस्त तरीके से जो आप लोग क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं वो मत कीजिए, वरना क्लास ऐसे ही बीच में बंद हो जाएगा और कोई मूवी स्टार्ट हो जाएगा। कल कौन सी मूवी रिलीज़ हुई है वैसे? सत्य प्रेम की कथा है ना, तो उसको स्टार्ट कर दें हम यहाँ पे, इसलिए प्लीज़ मत सोइए। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लीजिए please. Hello everyone, very good morning. मुझे पता चल रहा है बहुत सारे बच्चे जो है सो रहे हैं क्लास में। एक्सरसाइज खान क्वेस्ट है, ये एक multinational peace keeping joint exercise है। ये कहाँ पे हुई है? यहाँ पे भारत, अमेरिका, मंगोलिया, बहुत सारे देश ने मंगोलिया जाकर इसमें पार्टिसिपेट करना है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि raw, research and analytical wing, ठीक है। तो हाँ, मैं समझ रही हूँ कि मैंने एक सॉफ्ट टोन में क्लास को पूरा एकदम वो किया था, लेकिन अब लग रहा है कि टोन जो है वो हम्म तो पूछा जा रहा है आज की सनसनी तेज, सनसनी के खेस क, केस कवर जो है, जो भी है सनसनी तेज खबर, ये पूछा जा रहा है june 2023 में देश में भारी खुफिया एजेंसी रॉ का प्रमुख किसे बनाया गया है? तो रॉ के जो प्रमुख बने हैं इनका नाम है रवि सिन्हा। रवि सिन्हा जो है वो रॉ के प्रमुख बने हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, कहाँ पे जी ट्वेंटी टूरिज्म, देखो टूरिज्म का नाम सुनते ही तुमको पता है कि गोवा वाले बीच में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है गोवा में, है ना। अगला क्वेश्चन है कि who has been confirmed as the first Muslim women to serve as federal जज। तो फेडरल जज ये बनने वाली हैं और ये कहाँ पे बनने वाली हैं? तो ये अमेरिका में बनने वाली हैं और इनका नाम क्या है गाइस? तो इनका नाम है नुसरत जहान चौधरी, ठीक है। तो ये नुसरत जहान चौधरी हैं। अगला क्वेश्चन, On your TV screen right now, new president of World Meteorological Organization appointment से सवाल आते हैं, तो मौसम विभाग की जानकारी के लिए आप किससे संपर्क कर सकते हैं? ये W M O World Meteorological Organization Abdul Al Mandos इनका नाम है। हमारे बच्चे जो है ना वो they they will not accept a very वाला क्लास, they will accept. और बताइए everyone, hello, good morning. Next question है कि which country will host world's largest IUCN World Conservation Congress? तो 2025 में यूएई इसको करने वाली है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि हम संरक्षण करने की बात कर रहे हैं नेचर को और नेचुरल रिसोर्सेज को, International Union for the Conservation of Nature and Natural Resources. कौन सा स्टेट है, स्टेट गवर्नमेंट है जिसने रिसेंटली कंस्टिट्यूट किया है एक्सपर्ट पैनल ताकि हम रिजर्वेशन फार्मूला को देख सके, तो ये है हमारा मेघालय। अगला है क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है United Nation General Assembly, United National United Nation General Assembly में किसको प्रेसिडेंट बनाया गया है? कौन बने हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के नए प्रेसिडेंट? जितना देश है ना सब यहीं पे जाके बैठक करता है। ये है डेनिस फ्रांसिस, आपको पढ़ाया जा चुका है। अगला क्वेश्चन, नाटो ने ऑर्गेनाइज किया है Arctic Arctic challenge exercise for the first time, तो ये नाटो ने ऑर्गेनाइज किया है फिनलैंड में। नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है pre urban pre urban phase of Harappa civilization, इसको ये कहाँ मिला है? ये जून खाटिया गांव में मिला है। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन का प्री अर्बन फेज ये कहाँ है बेसिकली? ये मिला है आपको गुजरात के जूना खाटिया गांव में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है किस शहर में पहली बार प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? ये है जयपुर में किया जा रहा है इसको। अगला question, first carbon neutral village को डेवलप किया गया है भिवंडी तालुका में, ये किस स्टेट में है? तो ये स्टेट है Maharashtra. Spanish Grand Prix, Spanish Grand Prix 2023 ये कहाँ पे हुआ? तो ये बेसिकली किसने जीता है? एफ वन रेसिंग है, तो सबसे महान मैक्स वेस्टेपन ने स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीत लिया है।
कौन से ऐसे हिंदी और मराठी भाषा के प्रख्यात एक्ट्रेस थी जिनका 94 साल में निधन हो गया है? तो इनका नाम है सुलोचना लाटकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नमो शेतकरी महासम्मान योजना, तो नमो शेतकरी महासम्मान योजना ये महाराष्ट्र में इसको लॉन्च किया गया है। Next question is in front of you on your screens is कि नए सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन बने हैं, सीवीसी कौन बने हैं, ठीक है। हम्म, राइट, तो ये जो सीवीसी है ये कौन बने हैं? ये बने हैं बेसिकली प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। आठवां international convention on SPIC MACAY has been inaugurated in, तो ये देखिएगा ये उद्घाटन हुआ है स्पाइक मैके, ये नागपुर में हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं जो वन लाइनर ऐसे हैं। न्यू लिबरे न्यू लाइब लिबरेशन वॉर गैलरी, ठीक है, तो जो लड़ाइयाँ होती हैं उस पर हमने एक वॉर गैलरी बनाया हुआ है और ये भारत के कल्चरल सेंटर में बनाया गया है। कहाँ पे? तो बांग्लादेश में इसको बनाया गया है। कौन सा ऐसा राज्य है और स्टेट या यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, जहाँ पे खीर भवानी मेला होता है? खीर भवानी मेला जम्मू एंड कश्मीर में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सटर्नल ऑडिटर कौन बन चुके हैं? डब्ल्यू एच ओ के वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अपना एक्सटर्नल ऑडिटर किनको बनाया है? ये जीसी मुर्मू यानी कि गिरीश चंद्र मुर्मू जी को बनाया गया है। हम करने वाले हैं प्रधानमंत्री जन धन योजना में 100% तक कवरेज। तो ये कौन सा स्टेट है जो प्रधानमंत्री जन धन योजना में सबका बैंक का खाता खुलवा चुका है? ये स्टेट है तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि विमेन वॉलीबॉल चैलेंज कप, ठीक है, ये काठमांडू में हुआ है। काठमांडू नेपाल का कैपिटल है और भारत ने किस देश को पराजित करके जीत लिया है? N C N S C कावा वुमेन वॉलीबॉल चैंपियनशिप कजाकिस्तान को हमने हरा दिया है। दूध दिवस हम मनाते हैं 1 जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, एन टी आर एक पॉलिटिकल बायोग्राफी है, ठीक है, और ये बायोग्राफी किसने, ऑथर्ड बाय हुम इसको रिलीज किया गया है, तो किसने लिखा है ये पॉलिटिकल बायोग्राफी? तो ये बायोग्राफी लिखा है रामचंद्र मूर्ति ने। नेक्स्ट सवाल पूछा जा रहा है, कौन सा देश जीत चुका है intercontinental cup? Intercontinental cup जीतने वाला देश हो गया है भारत। अगला क्वेश्चन कि गांधी पीस प्राइज हमने दिया है एक ऐसे प्रेस को जो कि।
जो कि जिसने करोड़, मोर देन अ करोड़ बुक्स को लॉन्च पब्लिश किया है, महाभारत, रामायण और गीता, और कभी भी इन्होंने अपना प्रचार नहीं किया एक्चुअली। और यहाँ पे ये गोरखपुर में है, है ना, तो ये गीता प्रेस है, इसको ये अवार्ड मिला है Gandhi peace prize. Next question आप देखिएगा, कौन सा ऐसा पेयर है हमारे देश में जो बैडमिंटन में एकदम मेंस डबल में एकदम वर्ल्ड नंबर वन है, है ना, वर्ल्ड नंबर वन मतलब इट इज़ एन एग्जैजरेशन, मैं बोल रही हूँ वैसे कि भारत के लिए नंबर वन है। तो ये बैडमिंटन में हमने इंडोनेशिया ओपन जीत लिया है और ये कौन है? सात्विक साईराज रान रानकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि योगा डे का थीम क्या है? तो ऐसे तो आपको पता ही कि वसुधैव कुटुंबकम हम कह रहे हैं, पर योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम हमारा थीम है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि primary cause for conflict in Manipur. Manipur में लड़ाई चल रही है, मणिपुर में अपने ही लोगों में कुकी और मेटी ट्राइब जो हैं वहाँ कुछ विवाद चल रहा है। तो कुकी मेटी ट्राइब में क्या दिक्कत है, यहाँ पे एथनिक क्लैश हो गया है मेटी ट्राइब और कुकी ट्राइबल ग्रुप्स में। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख रहे हैं कि what is the title of the song created through collaboration between Pradhan Mantri Modi ji and Grammy Award winner Indian American singer Falu. तो फालू और मोदी जी ने एक गाना साथ में कोलैबोरेट कर लिया है और ये गाने का टाइटल क्या है? एबेंडेंस ऑफ मिलेट, बाजरा की बहुयात। ठीक है, हम बाजरा साल मना रहे हैं ना, 2023 कौन सा साल है? बाजरा इंटरनेशनल ईयर फॉर मिलेट है, राइट। और 2023 में हम जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भी कर रहे हैं। कौन सा स्टेट है जिसको फर्स्ट प्राइज मिला है best states in best state category fourth national award winner, national water award winner? तो भाई जल की संरक्षणा के लिए कि इसको इस श्रेणी में अवार्ड मिला है, ये है आपका मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंबई से अहमदाबाद जाएगा बुलेट ट्रेन और ये bullet train project, where will India's first under sea railway tunnel be constructed? तो रेलवे टनल कहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया जाएगा? ये कंस्ट्रक्ट किया जाएगा Mumbai Ahmedabad bullet train project, है ना। तो ये कहाँ पे होगा? ये थाने क्रीक में होगा, थाने क्रीक में इसको कंस्ट्रक्ट कराया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा ऐसा यूनिवर्सिटी है जो कि हिंदी कोर्स को स्टार्ट करने वाला है अभी रिसेंटली? तो रिसेंटली एडिनबर्ग, एडिनबर्ग जो है वो इसको हिंदी कोर्स को स्टार्ट करने वाला है। भारत और यूरोपियन यूनियन में कनेक्टिविटी स्कीम शुरू किया गया है और इसका एक और दो जून को समिट भी हुआ। कहाँ पे हुआ? तो ये समिट मेघालय में हुआ है। देखिए यूरोपियन यूनियन का समिट मेघालय में हुआ है। कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ पे अहम अहमदनगर का नाम बदल के अहिल्याबाई होलकर जी के नाम पे रख दिया जाएगा? ये स्टेट है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र ये स्टेट है।
Next question, solar energy को कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? तो ये है अजय यादव, ये solar energy corporation of India limited के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। और ये क्वेश्चन है आपका सौवा क्वेश्चन, सौवा क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे। तो हंड्रेड क्वेश्चन आपके सामने है, पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा स्टेट कैबिनेट है जिसने जेंडर इंक्लूजन लेकर आ रहे हैं, यानी कि, अ, महिलाओं को, अ, लेकर आ रहे हैं टूरिज्म डिपार्टमेंट में, ये है महाराष्ट्र। दिस इज एक सौ एकवा क्वेश्चन। तो एक सौ एकवें क्वेश्चन के लिए आप आंसर बताइए। Yes, clean mouth campaign, smile ambassador, तो हैंड एम्बेसडर, स्माइल एम्बेसडर कौन बन रहे हैं बताइए? तो ये स्माइल एम्बेसडर जो हैं हमारे कौन हैं? तो इनका नाम है सचिन तेंदुलकर, है ना, और हैंड एम्बेसडर भी ये हैं। तो ये यहाँ पे हम इनको स्वच्छ भारत के इरादे के लिए सब बोल रहे हैं कि आप एम्बेसडर बन सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे कौन सा एयरलाइन है जिसको नाम दिया गया है environment airline of the year 2023 for the second year in a row. तो ये एयरलाइन है इतिहाद, इतिहाद एयरलाइन इसका नाम है। शशि थरूर ने रिलीज किया है book ring side written by whom. तो रिंग साइड, ठीक है, रिंग साइड किसने लिखा है? ये डॉक्टर विजय दारदा ने लिखा है, डॉक्टर विजय दारदा ने लिखा है गाइज। यस, हेलो एवरीवन, हर 10 मिनट पे चेक करना पड़ता है कि बच्चे सो तो नहीं रहे हैं क्लास में, ज़्यादा क्वेश्चन आंसर है। हाँ, तो क्वेश्चन आंसर तो सॉल्व करना ही है यार, क्या कर रहे हो। K S S three batch two submarine, ठीक है, तो हमने ये अभी ऑफर किया है, ऑफर हमको मिला है, विच कंट्री हैज़ ऑफर्ड, तो ये के एस एस थ्री कहाँ से मिला है? तो साउथ कोरिया से मिला है। गवर्नमेंट ने अभी अपॉइंट किया है M D and C O UCO bank के। यूको बैंक के कौन है? तो अश्विनी कुमार ये M D and C O हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में कितने कंट्रीज हैं, 8 कंट्री हैं। कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? Hybrid model for Asia cup को लेकर आ रहे हैं, तो hybrid model for Asia cup 2023 ये आप देखिएगा एशियन क्रिकेट काउंसिल है, ये इसको लेकर आ रहा है। Next question, next question, who, ठीक है, uh, who led adoption for resolution to establish a memorial war for fallen peacekeeper in U-, United Nations General Assembly? तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में अभी, uh, पूछा जा रहा है संयुक्त राष्ट्रीय महासभा ने मृत शांति सैनिकों के लिए स्मारक दीवार स्थापित करने के प्रस्ताव को अपनाने का नेतृत्व किसने किया है, किया था? तो ये बेसिकली भारत है, भारत ने इसको किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, पूछा जा रहा है आपसे कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने, ठीक है, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री संग्रहालय बेसिकली म्यूजियम ये प्रधान, सारे प्रधानमंत्री जी का, सारे प्रधानमंत्री जी का जर्नी दिखाएगा। ये हम 21 अप्रैल 2022 को ही हमने ओपन कर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेल, ठीक है, एस ए आई एल है ना, हम्म, okay, S A I L, steel authority of India, steel authority of India, यहाँ पे इन्होंने चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया है। किसको बनाया है? तो ये अमरेंदु प्रकाश को बनाया है, अमरेंदु प्रकाश को बनाया है। OPS Clean campaign has been launched by police of which state to monitor the person involved in commercial quantities of drug. तो कमर्शियल क्वांटिटी ऑफ ड्रग के लिए हम क्लीन कैंपेन निकालना चाह रहे हैं। ये पंजाब में इसको किया गया है, पंजाब को हम उड़ता पंजाब नहीं बनाना चाहते हैं, ठीक है, ओके। नेक्स्ट हम देखेंगे कि who has taken over as general director of naval armament. तो नेवल आर्मामेंट में जनरल डायरेक्टर ये पी उपाध्याय बन चुके हैं। India has won hockey men junior Asia cup 2023 का टाइटल। किस देश को हमने हरा दिया है? पाकिस्तान को हरा दिया है। कौन सा स्टेट है जिसने लॉन्च किया है I am शक्ति उड़ान योजना 2023? I am शक्ति उड़ान, तो ये राजस्थान है जिसने इसको लॉन्च किया है। एन ए बी एच एक्रेडिएशन यहाँ पे which has become the first AIIMS, तो पहला एम्स जिसको ये अवार्ड मिला है ये एम्स नागपुर है, ठीक है। Which online platform, which online platform, कौन सा ऑनलाइन पेटीएम कंपनी है, पेमेंट कंपनी है जिसने लॉन्च किया है भारत का first fastest one step payment solution turbo UPI. तो टर्बो यूपीआई जो है ये रेजर पे द्वारा लॉन्च किया गया है। थ्री डी प्रिंटेड टेम्पल ये बिल्ड किया गया है इंडिया के किस स्टेट में? तो ये स्टेट है Telangana. World bicycle day, world bicycle day आपका 3 जून को होता है। कौन सा कंट्री है जो कि Celeste Saulo has become the first women secretary general of World Meteorological Organization? तो यहाँ पे देखिएगा World Meteorological Organization, Celeste Saulo किस देश की है? ये सैलो जो है वो अर्जेंटीना की हैं। यस, माइक टेस्टिंग होता है, वैसे स्टूडेंट टेस्टिंग होता है। स्टूडेंट चेकिंग 1 2 3, सारे लोग जगे हुए हैं, ठीक है।
ठीक है, ओके। कौन सा पहला स्टेट है जो कि नोटिफाई कर रहा है a committee for the conservation of seeds? तो बीज बीज के लिए ये जितने भी हमारे देश में ट्राइबल होते हैं वो प्रिजर्व करना चाहते हैं बीज को, और यहाँ पे कौन सा कंट्री है जो नोट, कौन सा स्टेट है जो नोटिफाई कर रहा है? उड़ीसा है। Who has become the first women NCC cadet? ठीक है, तो first women NCC cadet women to complete the mountaineering course. तो माउंटेनियरिंग कोर्स कौन कंप्लीट कर रहा है? शालिनी सिंह है जो जिन्होंने कंप्लीट किया है। उसके बाद आप देखिएगा 100 डेज 100 पे कैंपेन कौन सा बैंक लेकर आ रहा है अनक्लेम्ड डिपॉजिटेड्स के लिए? तो ये बैंक कौन सा है? ये है Reserve Bank of India. Forbes magazine के अनुसार सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल फुटबॉल क्लब टीम कौन सी है? ये है रियल मैड्रिड। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे बेस्ट इंडियन ब्रांड्स लिस्ट 2023 में कौन सा इंडियन ब्रांड टॉप कर चुका है? ये इंडियन ब्रांड है TCS। Okay, next Ministry of Women and Child Development का department Women and Child Development department ने ऑर्गेनाइज किया, ने अभी एक्चुअली रिसीव किया है गोल्ड स्कॉच अवार्ड। और ये आप देखिएगा तो ये दूध उपहार योजना के लिए, और दूध उपहार योजना हरियाणा में है, ठीक है, तो हरियाणा के वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट को ये मिला है। आई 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 बेसिकली मदर को बोलते हैं मराठी में, तो आई को टूरिज्म पॉलिसी में प्रमोट कर रहा है महाराष्ट्र। नेक्स्ट हम देखेंगे फर्स्ट गे प्रेसिडेंट बने हैं, ये इनका नाम है एडगार रिंक रिंकेविक्स, ठीक है, क्या भारत इसको एक्सेप्ट कर सकता है? आपको क्या लगता है बताइएगा। एडवार रिकेविक्स ये गे हैं और ये प्रेसिडेंट बन चुके हैं कहाँ के? तो लातविया के ये प्रेसिडेंट बन चुके हैं। लातविया जो है एक वो बाल्टिक कंट्री है। किश्तवाड़, किश्तवाड़ एक जगह है जो कि आपका कहाँ पे है? तो जम्मू एंड कश्मीर में है और ये पावर हब बन चुका है नॉर्थ इंडिया के लिए। परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन, ठीक है, तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, एशिया का पहला परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन होगा हेलीकॉप्टर्स के लिए, ये हम भारत में होने वाला है। ओके, एयर क्वालिटी इंडेक्स को हम नापने वाले हैं और ये आपसे पूछा जा रहा है कि इस डेटा में Swiss air quality technology company I Q air, यहाँ पे सबसे मोस्ट पॉपुलेटेड कौन, कौन सा पॉपुलेटेड होगा? पोल्यूटेड यानी सबसे ज़्यादा पोल्यूटेड लाहौर है पाकिस्तान का। बहुत अच्छा, आप लोग सारे लोग सही बता रहे हैं, लाहौर पाकिस्तान। गाइज।
नेक्स्ट हम देखेंगे कि सिक्स्थ edition of एकता अभ्यास, इसको आपने कंडक्ट किया है भारत और किस नेवी के बीच में? तो यह है मालदीव्स के बीच में, ठीक है। प्रोजेक्ट कुबेर ये बेंगलुरु में किस बैंक ने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। नेक्स्ट के फोन प्रोजेक्ट, के फोन प्रोजेक्ट कहाँ का है? तो ये सारे जो स्टेट्स के हैं ये केरला के हैं, के से ही केरला है। नालंदा ये किताब लिखी गई है, ठीक है, तो एक नई किताब लिखी गई है नालंदा, ये किसने लिखा है ये आप बताइएगा। हम्म, ठीक है, तो ये नालंदा किताब जो है वो किसने लिखा है? ये नालंदा किताब लिखा गया है अभय कुमार द्वारा, अभय के द्वारा। The Hindu group के चेयरमैन कौन बन गए हैं? The Hindu group के चेयरमैन बने निर्मला लक्ष्मण। नेक्स्ट, शकुनी मामा महाभारत में बने थे, इनका निधन हो गया, इनका नाम है गूफी पंटेल, ठीक है, पेंटल, पेंटल। ब्रेन ट्यूमर के लिए हम एक दिवस मना रहे हैं आठ जून को, लोगों में अवेयरनेस के लिए। हमने फर्स्ट वुमेन बटालियन कमांडर भारत, भारत के आर्मी का इसमें अपॉइंट किया है और सुचिता शेखर जो हैं ये फर्स्ट वुमेन बटालियन कमांडर बनी है। नेक्स्ट हम देखेंगे, नेक्स्ट हम देखेंगे कि कौन सा ऐसा कंट्री है जो कि हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड इसको मिला है, ठीक है, और conferred on Draupadi Murmu ji, president Draupadi Murmu ji को ये बेसिकली मिला है हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। सूरी, सूरीनाम ने द्रौपदी मुर्मू जी को हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोदी जी को तो मिलता है, द्रौपदी मुर्मू जी का भी आप याद रखिएगा प्लीज। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गीगा फैक्ट्री के ऊपर। तो गीगा फैक्ट्री में आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने अभी टाटा ग्रुप के साथ डिसाइड किया है कि ये सेटअप करने वाला है giga factory lithium ion cells के लिए, तो ये गुजरात है। नेक्स्ट हम देखेंगे which country has joined centralised laboratory network, तो टेस्टिंग वैक्सीन के लिए ये भारत है जिसने इसको किया है। फिर आप देखेंगे एल्स्टॉम कंपनी, ये which won the tender to make hundred Vande Bharat trains, ठीक है, तो वंदे भारत ट्रेन बेसिकली हमने किस कंपनी को दिया है? एल एल्स्टॉम कंपनी को दिया है। ये एल्स्टॉम कंपनी कहाँ की है? ये फ्रांस की है, ठीक है। अभी क्या है कि कत, एक किताब रिलीज हुई है कथकली डांस थिएटर पे, a visual narrative of sacred Indian mime. तो बेसिकली कथकली डांस पे ये जो किताब रिलीज की गई है ये इसको लिखा है के के गोपालकृष्णन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा इंस्टीट्यूट है हमारे देश में जो कि टॉप कर चुका है इंजीनियरिंग कैटेगरी में? अगर हम नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क 2023 को देखें मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अनुसार, तो इंजीनियरिंग में आईआईटी मद्रास है।
नेक्स्ट हम देखेंगे यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का रीजनल ऑफिस साउथ एशिया में कहाँ पे खुला है? यूपीयू का न्यू दिल्ली में इसको खोला गया है। यूनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल ने फ्लैग ऑफ किया है first international cruise vessel M V Empress. तो एम वी इम्प्रेस जो है इसको चेन्नई में ओपन किया गया है। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे ये हम मनाते हैं कब? ये हम मनाते हैं सात जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विच स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है एल्डर लाइन, ताकि जो होमलेस वरिष्ठ लोग हैं हमारे देश में, उत्तर प्रदेश में वो जाके रह सकते हैं। उत्तर प्रदेश ने उनके लिए खोला है इसको। Women tennis event Khelo India, ये फर्स्ट क्वेश्चन मैंने करवाया था आपको, तो इसको सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी ने जीता है। वर्ल्ड मिल्क डे हम एक जून को मनाते हैं। थोड़ा रैपिड कर लीजिए, ये करवा लिया है मैंने ये क्वेश्चंस। तो ड्रोन से मेडिकल फैसिलिटी जो है ये फकी यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल लेकर आ रहा है। न्यू डायरेक्टर बने हैं डीबीएस बैंक के, इनका नाम रजत वर्मा है। कौन सा कंट्री फीफा को होस्ट करने वाला है अंडर 17 वर्ल्ड कप 2023, ये आप बताने वाले हैं कमेंट सेक्शन में। और हम आ चुके हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन के ऊपर। हाँ राइट, तो हमने अभी तक 150 क्वेश्चंस अप्रॉक्सीमेटली कर लिए हैं और होपफुली आपका परफॉर्मेंस सही जा रहा है। एक बार आप बता दीजिए अपना क्या हालचाल, बढ़िया, everything is fine, everything is good. हमको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, हम क्वेश्चन के आंसर्स दे पा रहे हैं, है ना? Are we on the same page, right? ज़्यादा दिक्कत तो नहीं हो रही है? ये सबको पता है, सारे बच्चे बता रहे हैं इंडोनेशिया होगा इसका आंसर। जीतेंगे हम, ठीक है, जीतेंगे हम। ये क्रिकेट वर्ल्ड कप ने एक्चुअली अडानी ग्रुप ने इसको लॉन्च किया है। Okay, international sports film festival हमने ऑर्गेनाइज किया है कलकत्ता में। ये आपको पता है कि विमेन में टेनिस के नाम के लिए आप दो नाम आपको याद रखना है, सुतीर्था मुखर्जी और Ayhika Mukherjee. Next question, next question in front of you on your screen is union territory Vitasta cultural festival, ये बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर ने ऑर्गेनाइज किया है। अगला क्वेश्चन है I M A Indian Medical Association, इसको who has been selected, who has been selected, तो यहाँ पे आप देखिएगा के वेणुगोपाल हैं। Captain of Indian women football team, Indian women football team की कैप्टन कौन बनी है? अपर्णा नार्जरी बनी है। International micro small and medium enterprise day हम कब मनाते हैं? ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून को मनाते हैं। T H E Times Higher Education Asia University ranking release हो चुकी है और भारत में इसको कौन लीड कर रहा है? तो I S C Bengaluru Indian Institute of Science है। I N S सुनाया तो आईएनएस सुनैना, तो सुनैना जो है ये हम बेसिकली किस देश के साथ बायलेटरल टाइज को स्ट्रेंथन करने के लिए भेजे हैं? केन्या के साथ भेज रहे हैं। कौन से ऐसे इंडियन सिंगर और कंपोजर हैं जिनको अवार्ड दिया गया है, ऑनरी अवार्ड दिया गया है ब्रिटेन में? तो ये हैं Shankar Mahadevan. Next, order of Nile आपको पता है इजिप्ट ने मोदी जी को दिया है। ग्लोबल स्टार्टअप में बेंगलुरु का रैंक क्या है दुनिया भर में? 20वां स्थान बेंगलुरु को मिला है। ये सारे क्वेश्चंस करवाए हुए हैं, इसलिए मैंने थोड़ा सा स्पीड बढ़ा दिया है, होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। सिद्दीपेट डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहे हैं। यहाँ पे हज़ार साल पुराना ओल्ड स्कल्पचर मिला है और ये स्कल्पचर जो है ये कहाँ है? तो तेलंगाना में मिला है। ऑपरेशन कवच को हमने स्टार्ट किया है ताकि हम ड्रग मिनांसेस को, यानी कि नक, नकली जो दवाइयाँ खरीद बिक्री होती है उसको रोकें। न्यू दिल्ली में शुरू हुआ है। हिंदुस्तान यूनिलीवर्स के MD and CEO Rohit Jawa हैं। फर्स्ट स्पिनर टू टेक पाँच विकेट हॉल इन तीन कंजिक्यूटिव ओडीआई, ठीक है, तो तीन लगातार ओडीआई में ये इनका नाम है हंस रंगा, ठीक है, हंस रंगा, ठीक है। एक क्लास में मैंने एक बार बोल दिया था कि एक बहुत अच्छे प्लेयर थे श्रीलंका के, मैं नाम भूल रही हूँ, शायद उनका नाम कलिंगा था, तो फिर याद आया मुझे बाद में कि उनका नाम मलिंगा था। यस, तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, which city Which city did union which city did Union Sports Minister inaugurated the state of art BSF hockey? तो हॉकी के लिए हमने कौन सा शहर चुना है? जालंधर है। हॉकी टर्फ ग्राउंड ग्राउंड बना है यहाँ पे। मोटो जी जीपी आपको पता है ये उत्तर प्रदेश में कंडक्ट होगा। बलिदान स्तंभ हमने जम्मू एंड कश्मीर में जो अमित शाह जी हैं होम मिनिस्टर, इन्होंने इसको शुरू किया है। और union minister Anurag Thakur ji youth affairs, sports and youth affairs के मंत्री हैं, इन्होंने भारत इंडिया इन पेरिस एक मिनी मैराथन न्यू दिल्ली में शुरू किया है। Finance minister of India, finance minister of India authored by whom has been release, ये किताब लिखा गया है ए के भट्टाचार्य द्वारा, ठीक है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के अकॉर्डिंग दुनिया में सबसे ज़्यादा रहने अच्छा रहने वाला सिटी जो है, लीवेबल सिटी, ये वियना है। Next question, defence initiative Indus exercise defence acceleration ecosystem Bharat और किस देश के बीच में हो रहा है? अमेरिका के बीच में हो रहा है। फिर आप देखेंगे कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने कंडक्ट किया है एक test flight for cloud seeding, तो क्लाउड सीडिंग के लिए ये आईआईटी कानपुर है। आर्टेमिस मिशन एग्रीमेंट ये भारत ने साइन किया है। भारत ऐसा करने वाला सत्ताईसवां देश बन गया है, इसने अमेरिका के नासा के साथ साइन किया है। Legal aid defence consultant system, यानी कि गरीबों को हम फ्री में डिफेंस यानी लीगल एडवाइस देना चाहते हैं, लीगल एड देना चाहते हैं, उत्तर प्रदेश ने इसको शुरू किया। ऐसे भी हमारे डीपीएसपी में ये है। नेक्स्ट हम देखेंगे final approval of Kalingar Kamal.
कलम मेमोरियल, कलम मेमोरियल जो है ये बे ऑफ बंगाल में बना है। राजनाथ सिंह जी ने इनॉग्रेट किया है सिमुलेटर कॉम्प्लेक्स, ठीक है, इसका नाम है ध्रुव। ये किस शहर में? तो ये ध्रुव जो है ये कोचिन में हुआ है। पंचायत लेवल पे हम जितने भी दवाई के दुकान हैं उन तक पहुंचाना चाहते हैं, रिमोट एरिया में पहुंचाना चाहते हैं, तो ये झारखंड में दूर दराज के क्षेत्रों में इसको पहुंचाना चाहते हैं। दस बजे रात से लेके छः बजे सुबह तक अगर कोई महिलाएं ट्रैवल कर रही हैं तो ये एक हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकती हैं, फ्री में इनको असिस्टेंट मिल जाएगा। तमिलनाडु ने इसको शुरू किया है। 1.53 लाख लोगों ने एक साथ योगा करके Guinness book of world record में नाम अपना नाम दर्ज करा लिया है। तो ये कहाँ पे किस शहर में कराया गया है ये आपको बताना है, ये आपको बताना है किस शहर में इसको कंडक्ट करवाया गया है। तो Guinness book of world record जो है ये कंडक्ट कराया गया है सूरत में, ठीक है। ये आपको इतने लोग जो हैं वो योगा कर रहे हैं। D A Y N U L M, ठीक है, तो बेसिकली ये क्या है? ये है दीनदयाल उपाध्याय, दीनदयाल उपाध्याय Deendayal Antyodaya Yojana, national urban livelihood mission, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है इसको, इसके साथ किसने पार्टनरशिप किया है ताकि ये महिलाओं को एम्पावर कर सके। तो पार्टनरशिप इसके साथ किसने किया है? United Nation Development Programme UNDP ने किया है। पेट्रो ऑर्पो ये प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं किस देश के? तो ये बने हैं फिनलैंड के prime minister. Olympic order by international international Olympic Committee, तो बेसिकली इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी को who has been awarded Olympic order, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं by the International Olympic Committee, ये बेसिकली डब्ल्यू एच ओ को दिया गया है टेड्रोस घेब्रेयेसस को, ताकि इन्होंने कोविड के टाइम में बहुत अच्छा कंडक्ट करवाया और सब कुछ हुआ, ठीक है। BRICS C C I women vertical ने अपना चेयरपर्सन बनाया है और ये बनाया है रूबी सिन्हा को। ये आपको क्वेश्चन बताना है कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का रैंक क्या है। जो भी बच्चे कंटिन्यूअसली हैं यहाँ पे, इट इज़ अमेजिंग, ठीक है। हम्म। ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आप देखिएगा 127 रैंक है भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है Gujarat international finance tech city के चेयरमैन कौन है? तो ये हसमुख आदिया इनका नाम है। इंडियन आर्मी ने कंडक्ट करवाया है मेगा मिलिट्री एक्सरसाइज अग्नि अस्त्र। तो अग्नि अस्त्र ये किस स्टेट में है? ये लद्दाख में कंडक्ट कराया गया है। Transport voucher scheme for girl student, तो जो बच्चियां हायर एजुकेशन में जाना चाहती हैं उनके लिए हमने ट्रांसपोर्ट वाउचर स्कीम को शुरू किया है। ये फ्री में ट्रैवल कर सकती हैं राजस्थान में। साथ ही साथ एक शक्ति स्कीम भी है, तो सारी महिलाओं के लिए कर्नाटका में शक्ति स्कीम के तहत बस ट्रैवलिंग जो है वो फ्री हो चुकी है। ACC women T twenty emerging Asia cup 2023, यहाँ पे बाय डिफीटिंग होम, तो हमने बांग्लादेश को हरा दिया है इस कप में। बेस्ट एयरलाइंस कहाँ का है? स्काई ट्रैक्स के अकॉर्डिंग सिंगापुर एयरलाइंस है। Who has been, uh, who has become the most popular leader? 75% rating के साथ दुनिया के सबसे पॉपुलर लीडर जो हैं ये हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, ये बन चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। तो क्वेश्चन है कि इंटरनेशनल विडोज डे ये आपका कब होता है? तो ये आपका तेईस तेईस जून को होता है। थर्ड फास्टेस्ट क्रिकेटर जिन्होंने पंद्रह century one day international cricket में कंप्लीट किया है, तो ये क्रिकेटर हैं शाई होप, है ना, शाई होप। नेक्स्ट हम देखेंगे कि which country block the proposal to design Sajid Mir. तो साजिद मीर को हम ग्लोबल टेररिस्ट बनाना चाहते हैं यार, और ये जो कंट्री है ना, ये कंट्री बहुत परेशान करता है। ये कंट्री कौन सा है? तो कंट्री जो है वो चाइना है, ठीक है। चाइना हमको आगे नहीं बढ़ने दे, देना चाहता है, तो इसे कोई फ़ायदा नहीं है। स्किन बैंक हम लेकर आ रहे हैं सफदरजंग हॉस्पिटल में, ये आप समझ ही चुके हैं। सबसे deepest metro Howrah metro station है। इंटरनेशनल योगा डे में हेडक्वार्टर्स में मोदी जी ने इसको, इसकी अध्यक्षता की। U U I D A I के सी ई ओ जो हैं वो बन चुके हैं अमित अग्रवाल। ओके, फिर आप देखिएगा शॉर्टपुट में नया रिकॉर्ड तजिंदर सिंह तूर ने इसको किया है। United Nations secretary general recently कौन बने हैं? एंटोनियो गुटेरस ही हैं ऑलरेडी, ठीक है। टेस्ला के सीईओ कौन हैं? तो एलॉन मस्क हैं। ये क्वेश्चंस आपने कर लिए हैं। उसके बाद आप ये बताएंगे गृह ज्योति योजना, ठीक है, ये ड्रीम हाउसिंग फॉर पुअर ये किसका है? तो हमने 200 क्वेश्चन से अधिक क्वेश्चंस कर लिए हैं। होपफुली आपको मज़ा आ रहा होगा, सोने का मन बिल्कुल नहीं कर रहा होगा, सेशन में थोड़ा आपको एनर्जी आ रहा है, कॉन्फिडेंस आ रहा है, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चंस के आंसर्स आपको पता है, है ना। गृह ज्योति योजना कर्नाटका ने शुरू किया है। खान क्वेस्ट, खान क्वेस्ट में बहुत सारे देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये कहाँ होगा? ये मंगोलिया में होगा। ओके, पढ़ पढ़ के हम लोग हम लोग अब वो हो गए हैं कि इतने बार हम लोगों ने ये पढ़ लिया है, जो रेगुलर current affairs के बच्चे हैं। आईएनएस किरपान, ये आपका किस रेगुलर current affairs रोज सुबह आठ बजे होता है, पता है ना? तो आप बताइएगा कि भारत ने अनाउंस किया है कि हम गिफ्ट करेंगे कॉर्वेट मिसाइल आईएनएस किरपान, किस देश को गिफ्ट करेंगे हम? वियतनाम को गिफ्ट करेंगे, ठीक है।
ब्रह्मोस हमने किसको दिया था? फिलीपींस को दिया था, है ना। Fifty four, forty fifth, forty fourth European, uh, essay prize, तो ये आप बताइए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है और ये कौन से इंडियन राइटर हैं? तो ये इंडियन राइटर हैं Arundhati Roy. International yoga day में नेशनल लेवल हम इस बार किस शहर में सेलिब्रेट कर रहे थे? तो ये था जबलपुर, मध्य प्रदेश का ये शहर है। जल मितान युवा युद्ध उद्यम उद्यमी, उद्यमी का मतलब होता है एंटरप्रेन्योर। तो ये बेसिकली स्टेट कौन सा है? छत्तीसगढ़ है। कौन सा स्टेट गवर्नमेंट है जिसने गोधन न्याय योजना शुरू किया है? गोधन न्याय योजना, गोधन न्याय योजना is of Jharkhand. Next question, Indian defence minister ने अभी प्लान किया है कि मिनिस्ट्री ने अभी एम क्यू नाइन बी हम लेंगे ड्रोन, तो ये ड्रोन जो है एम क्यू नाइन बी ये हम अमेरिका से लेंगे। ओके, म्यूजिक दिवस बड़ा अच्छा लगता है, आप लोग दिन भर बैठ के सुनते रहते हैं। म्यूजिक दिवस जो है वो 21 जून को मनाते हैं हम, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे कौन सा कंट्री है जिसने लॉन्च किया है नया landmark trading scheme for developing country, तो ये आप देखिएगा ये यूनाइटेड किंगडम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नुसरत चौधरी जी पहली महिला फेडरल जज बनी है, तो ये मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी है कहाँ? अमेरिका की। अगला क्वेश्चन है कि raw research and analysis wing के चीफ कौन बने हैं? पढ़ाया जा चुका है, चीफ है रवि सिन्हा। अगला क्वेश्चन कि गांधी पीस प्राइज 2021 अपने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन टू सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक ट्रांसफॉर्म के लिए, नॉन वायलेंट और गांधीयन मेथड्स के लिए ये गीता प्रेस गोरखपुर को मिल चुका है। अगला क्वेश्चन है जर्मन पीस प्राइज 2023 अपने साहित्य के लिए, लिटरेरी वर्क के लिए ये किसको मिला है? ये मिला है सलमान रुश्दी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेशनल कप 2023 भारत के football team, men football team ने जीत लिया है, हमने हराया है लेबनान को। अगला क्वेश्चन, सिविल एविएशन सेक्टर में भारत ने रिकॉर्ड कायम कर लिया है और ग्रो कर लिया है, हाउ मच परसेंट? भारत जो है सिविल एविएशन में 36% तक ग्रो कर चुका है। फिर आप देखेंगे फिफ्टी फोर्थ यूरोपियन एसे प्राइज, ठीक है, इनका बेसिकली बुक था आज़ादी, आज़ादी के लिए इनको मिला है। ये हैं कौन? तो अरुंधति रॉय हैं, अरुंधति रॉय हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, स्टेट जिसने जियो, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने डिस्कवर, डिस्कवर किया India's largest natural arch 184 million years ago, ये उड़ीसा है, ठीक है। Next question, fourth national award water awards, fourth national water award में कौन से कैटेगरी ने टॉप किया है? मध्य प्रदेश जो है बेस्ट है।
कौन सा आईआईटी है जिसने प्रोजेक्ट कटरू एक mobile smart air pollution monitoring system है? तो ये आईआईटी है आईआईटी मद्रास। अगला question, who has been honoured by achieving highest wind capacity addition? तो ग्लोबल विंड कैपेसिटी में कौन से राज्य ने सबसे ज़्यादा एडिशन किया है? तो ये राजस्थान है। Next question, first women kabaddi league ये ऑर्गेनाइज किया गया है। कबड्डी जो है वो दुबई में ऑर्गेनाइज किया गया है विमेन का। एक किताब लिखी गई है लाइफ वेल स्पेंड, यानी कि इन्होंने अपने 40 साल की जो फॉरेन सर्विसेज में इन्होंने अपनी ज़िंदगी जी उसके बारे में इन्होंने किताब लिखी और लिखा है कि ये अच्छी तरीके से मैंने जी है। तो ये है कौन? सतीश चंद्रा इनका नाम है। नेक्स्ट हम देखेंगे 13 से लेके 16 साल के, 13 पहले था अब 16 साल बढ़ा दिया गया है। कौन सा ऐसा कंट्री है जो अपना बेसिकली कॉन्सेंशुअल रिलेशनशिप को बढ़ाना, मतलब अगर ये इंटरकोर्स करते हैं तो उसके लिए कंसेंट का एज 16 साल हो गया है, पहले 13 साल था जापान में। नेक्स्ट हम देखेंगे कोम्बोडो, कम्बोडो एक्सरसाइज है जो कि आईएनएस सतपुड़ा कर रहा है। भारत और किस देश के बीच में होता है? मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है बेसिकली, ठीक है। तो भारत जो है वो कहाँ जाएगा? कम्बोडो इंडोनेशिया में होता है। भारत में न्यू हेल्थ सेक्रेटरी कौन है? आईएएस ऑफिसर हैं ये, तो सुधांशु पंत है, ये आईएएस ऑफिसर के लेवल पे हैं तो सेक्रेटरी बन गए हैं। ई लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर ट्रेनिंग ये आपका कौन सा कौन सा स्टेट में होगा? ई लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर, तो लाइब्रेरी को भी हम इलेक्ट्रॉनिक कर रहे हैं, ये उज्जैन ने किया है। डब्ल्यूटीओ के अध्यक्ष, डब्ल्यूटीओ समिट में अभी जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी जब भारत को मिला है तो हम डब्ल्यू टी ओ, डब्ल्यू मतलब विमेन हो गया, ठीक है, तो ये महाबलीपुरम में हमने ये किया है। नेक्स्ट हम देखेंगे plenary session 11th international labour conference, ये जेनेवा में हुआ है। तो ये बेसिकली इसको भूपेंद्र यादव जो हैं इसको एड्रेस कर रहे हैं। गाइज है ना आप लोग यहाँ पे देखिए, बहुत बड़ी बात है कि आप लोग लगातार इतने सारे क्वेश्चंस के आंसर्स दे रहे हैं, एक्सेलेंट, बहुत अच्छे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन सा स्टेट गवर्नमेंट है जिसने लॉन्च किया है अर्पोन Arun Pol app. Arun Pol app basically अगर आप पुलिस स्टेशन में कंप्लेन करना चाहते हैं उसके लिए है, ये अरुणाचल प्रदेश है। अरुण, अरुण से ही नाम आपको अरुणाचल प्रदेश पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन टूरिज्म के लिए है, तो टूरिज्म के लिए आपको पता है, है ना, टूरिज्म के लिए आपको पता है कि क्या कौन सा स्टेट है टूरिज्म के लिए।
ठीक है, तो टूरिज्म के लिए जो स्टेट है ये स्टेट कौन सा है गाइज? एक्सेलेंट, एक्सेलेंट। तो ये मीटिंग हम कर रहे हैं गोवा में। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम देखेंगे कौन सा मिनिस्ट्री है जिसने योगा ब्रेक शुरू किया है। हर एक ऑफिस में स्ट्रेस को हटाने के लिए yoga break ministry of AYUSH ने शुरू किया है। एफ एस एस ए आई ने कहा है कि अगर आप इस स्टेशन पे खाते हैं तो ये स्टेशन पे खाना अच्छा है, ईट राइट स्टेशन है ये, और ये सर्टिफिकेट मिला है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को। होलसेल प्राइस इंडेक्स कितना परसेंट इन्फ्लेशन हो गया है, तो हमने देखा है कि यहाँ पे महंगाई कितने परसेंट बढ़ी है, तो यहाँ पे एक्चुअली कम हो गया है, रेट ऑफ इन्फ्लेशन कम हो गया है, माइनस थ्री पॉइंट फोर एट है, महंगाई डायन जो है वो कम हो गई है। Institute of administrative science annual conference at Cochin, ये किस साल हुआ है? 2025 में हुआ है। NABET, national accreditation board of education and training, ये किस सम, किस संस्थान को मिला है? अति उत्तम, अति उत्तम श्रेणी में आ गया है geological survey of India, geological survey of India Hyderabad, ये इंस्टीट्यूशन हैदराबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पूछा जा रहा है आपसे, हेल्थ फॉर ऑल कैटेगरी में fourth fourth annual health for all film festival, ये आपका हेल्थ अभी कहाँ हुआ है? W H O headquarters Geneva में। तो कौन से भारतीय डॉक्यूमेंट्री ने एक स्पेशल प्राइज जीता है हेल्थ फॉर ऑल? तो ये जो स्पेशल प्राइज है ये किसने जीता है गाइस? ये जीता है when climate change change turns violent. तो ये हमारा भारत का डॉक्यूमेंट्री है जिसने जेनेवा जो कि डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है, यहाँ पे fourth annual health for all film festival हुआ था, तो health for all special category में भारत के डॉक्यूमेंट्री ने ये अवार्ड जीता है। फ्रेंच ओपन आपको पता है नोवाक जोकोविच जीत चुके हैं। एफ आई एच प्रो कबड्डी, ठीक है, प्रो कबड्डी बोल रही हूँ मैं, प्रो लीग, ये हॉकी का है। तो आफ्टर डिफीटिंग अर्जेंटीना दो एक से अर्जेंटीना को किसने हराया है? भारत ने हरा दिया है। कौन सा कंट्री सबसे पावरफुल हाइपरसोनिक विंड टनल को इनॉग्रेट करने वाला है? ये देखिए चाइना है, इसके पास सबसे पावरफुल है। एक सौ तीसवां एनिवर्सरी गांधी जी के सत्याग्रह का हम मना रहे हैं और ये हम मना रहे हैं साउथ अफ्रीका में, ठीक है। तो कौन सा country Indian Indian navy celebrate कर रहा है one thirtieth anniversary of Mahatma Gandhi? तो महात्मा गांधी जी के जी के सत्याग्रह का। कौन सा टीम है जिसने सारे आईसीसी ट्रॉफीज जीत लिए अभी तक? तो सारे आईसीसी ट्रॉफी जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। सीईओ कौन बने हैं यूआईडीएआई के? ये आपको याद हो गया होगा, अमित अग्रवाल जी बने हैं। फार्मर फ्रेश जोन स्टार्टअप, इसको अभी सेलेक्ट किया गया है accelerated programme for food and agriculture organisation के लिए। ये है आपका इंडिया, इंडिया के, इंडिया ने बेसिकली अभी फार्मर फ्रेश जोन एक स्टार्टअप है, इसको चूज किया गया है। ये आपका 250वां क्वेश्चन है, ठीक है, टू हंड्रेड एंड फिफ्टियथ क्वेश्चन। नहीं मजा आ रहा है?
हम्म ओके ओके गाइस, वर्ल्ड का पहला डिजिटल, डिजिटल गवर्नमेंट बॉन्ड ये इशू किया गया है। दुनिया का पहला डिजिटल गवर्नमेंट बॉन्ड ये कौन इशू कर रहा है? डिजिटल गवर्नमेंट बॉन्ड ये इसराइल ने इशू किया है। भारत ने अभी जीत लिया है women hockey, women junior hockey Asia cup first time किसको हराकर? तो ये हराया है साउथ कोरिया को। नेक्स्ट आप देखेंगे बस ट्रैवल फ्री हो गया है किस स्टेट में? शक्ति, ये बस ट्रैवल फ्री है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बस ट्रैवल फ्री है कर्नाटका में। First international cruise ship, Bharat का पहला international, first international cruise ship कौन सा बन चुका है? ठीक है, फर्स्ट इंटरनेशनल क्रूज शिप कौन सा बन चुका है ये आप बताइएगा। फर्स्ट इंटरनेशनल क्रूज शिप जो है ये कौन सा बन चुका है? तो गाइज ये बन गया है आपका एम्प्रेस, है ना, एमवी एम्प्रेस जी, राइट। तो यूएस डिफेंस सेक्रेटरी ये कौन है? तो इनका नाम है लॉर्ड ऑस्टिन, ठीक है, लॉर्ड ऑस्टिन इनका नाम है। German federal minister of defence, next हम देखेंगे who is current German federal minister of defence, ठीक है, हाँ जर्मनी के डिफेंस मिनिस्ट्री पूछी जा रही है आपसे, जर्मनी की डिफेंस मिनिस्ट्री ये कौन है? तो बेसिकली ये देखिए बोरिस, इनका नाम है बोर, बोरिस पिस्टोरिस। अभी ये न्यूज़ में थे तो इसलिए आपको ध्यान रखना है। India first carbon neutral village, तो भारत में जो कार्बन न्यूट्रल है कि जितना हम कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करते हैं उतना उसको एब्जॉर्ब भी कर लेते हैं, ये विलेज कहाँ पे है? ये थाने महाराष्ट्र में है। ओके, अंतर्दृष्टि, अंतर्दृष्टि ये फाइनेंशियल इंक्लूजन डैश डैशबोर्ड है, फिफ्थ जून दो हज़ार तेईस, फिफ्थ जून दो हज़ार तेईस यहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? Governor of Reserve Bank of India. I am Adyar, Adyar is me, तो ये एक बैंक है फेडरल बैंक, ये लॉन्च कर रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताइएगा कि भाई भारत में रहना है और सबसे महँगा मोस्ट एक्सपेंसिव जीने के लिए कौन सा शहर है?
Hello everyone, very good morning. Today is thirtieth of June and we are here with the monthly current affairs class. तो देखो यार बहुत मज़ेदार है ये। हमने 300 अप्रॉक्स क्वेश्चन अभी बनाने हैं। हम ऑलरेडी हमने ऑलरेडी 260 क्वेश्चंस बना लिए हैं। सो गाइज वेल डन, बहुत अच्छे आप लोग जो हैं वो एकदम लगे हुए हैं और बनाए जा रहे हैं क्वेश्चन। सबसे महँगा शहर जो है भारत के लिए तो मुंबई है और दुनिया के लिए कौन सा है? न्यूयॉर्क है। ठीक है, तो रहने के लिए मोस्ट एक्सपेंसिव शहर जो है वो न्यूयॉर्क है। अजय टू योगी आदित्यनाथ, ये किताब लिखी गई है और ये किताब लिखी गई है शांतनु गुप्ता द्वारा। डीआरडीओ के नेक्स्ट जनरेशन बैलिस्टिक मिसाइल ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर हुआ है, इसका नाम है Agni prime. Girl child empowerment mission, तो एम्पावरमेंट जीईएम 2023, 40 अंडर प्रिविलेज लड़कियों को यहाँ पे एनटीपीसी कटनी यहाँ पे इसको कर रहा है कि 40 बच्चियों को हम पढ़ा लिखा के एकदम आप लोग की तरह तेज बना देंगे। Next question on your TV screen, Ashok Chakra awardee हैं जिनका अभी विच स्टेट हैज पास्ड, तो ये अशोक फर्स्ट अशोक चक्र अवार्डी, तो यहाँ पे आप देखेंगे हविलदार एल बी डिक्रूज, ठीक है, ये जो हैं बेसिकली केरला के हैं, इनके इनको अशोक चक्र मिला है, इनका निधन हो गया है। ठीक है, स्टेट ऑफ इंडियाज एम्पावरमेंट 2023 रिपोर्ट, ये कौन से स्टेट को मिला है? Has been ranked first environment के टर्म में, ये है तेलंगाना। नेक्स्ट हम देखेंगे what is the position of India in medal table of Asian under twenty under twenty athletes championship. तो टेबल यहाँ पे आप देखिएगा मेडल टेबल में जो साउथ कोरिया में हुआ अंडर ट्वेंटी एथलीट चैंपियनशिप में भारत का पोजीशन तीसरा रहा। बिम्स्टेक का एक्सपोर्ट कॉन्क्लेव 2023, इसकी मीटिंग कहाँ हुई? कोलकाता में हुई। Okay guys, next question in front of you. First position, first position हमारे देश में कौन सा ऐसा राज्य है जो कि fifth state food security index में फर्स्ट पोजीशन हासिल कर चुका है? फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाला कौन सा स्टेट है? ये स्टेट है केरला। नेक्स्ट हम देखेंगे मर्सर्स कॉस्ट ऑफ लिविंग के अकॉर्डिंग भारत में सबसे महँगा शहर कौन सा है? तो ये है मुंबई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि first edition of maritime partnership exercise ये होने वाला है भारत, फ्रांस और यूएई के बीच में, ये गल्फ ऑफ ओमान में होने वाला है गाइस। बिपरजॉय का नाम किसने दिया है? तो बिपरजॉय का नाम डिजास्टर बांग्लादेश ने दिया है। Next question, Miss World pageant 2023 का टूर्नामेंट, टूर्नामेंट नहीं इवेंट होगा प्रॉपर, आप लोग भी देखिएगा भारत में होने वाला है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का रैंक क्या है अगर हम मेडल लिस्ट के international shooting sports federation junior world cup की बात करें तो भारत का रैंक है पहला।
Who has been awarded UNESCO's Michael Battis Award? तो Michael Battis Award Mannar Biosphere Reserve Management के लिए ये अवार्ड याद रखिएगा नाम प्लीज, जगदीश बाकन जी का नाम आपने याद रखना है, इनको ये अवार्ड मिला है। Next question, global conference on artificial intelligence security, तो कौन सा कंट्री है जो कि पहली बार फर्स्ट टाइम इसको ग्लोबल कॉन्फ्रेंस को हेल्ड कर रहा है? आर्टिफिशियल है, इंटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिक्योरिटी के बारे में, कंट्री है ब्रिटेन। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि with whom India Council of Agricultural Research ने साइन किया है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग ताकि हम अपने फार्मर को सशक्त कर सकें, एम्पावर कर सकें। ये है अमेजॉन किसान, अमेजॉन किसान के साथ हमने साइन किया है। चाइल्ड लेबर के लिए हम मनाते हैं कौन सा दिवस? 12 जून को हम मनाते हैं। चाइल्ड लेबर को मुक्त करना है, ठीक है, बच्चों से काम नहीं कराना है। आपके घर में जो चीज़ें हो रही हैं वो चाइल्ड लेबर नहीं है, वो तुम तुम पढ़ते नहीं हो तो तुमसे काम करवाया जाता है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट सब्सिडी हम देंगे क्रॉप इंश्योरेंस प्रीमियम प्रीमियम के लिए, ये हम देंगे फार्मर्स को, फॉर फार्मर्स। तो हंड्रेड परसेंट सब्सिडी हम दे रहे हैं मेघालय, मेघालय में हंड्रेड परसेंट सब्सिडी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि दस हज़ार रुपये पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण अवार्डी, ठीक है, ऑफ द स्टेट, तो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने मंथली पेंशन ऑर्गेनाइज किया है? ये मंथली पेंशन हरियाणा सरकार देगी। Next question, Indian legal app, ठीक है, तो अगर आपको भारत में कभी भी कोई लीगल एडवाइस चाहिए तो अपने पड़ोसी से ना मांग कर आप इस ऐप पे आ सकते हैं। और ये ऐप खुद चीफ जस्टिस रह चुके, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रह चुके एम एन वेंकटचलैया ने इसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमित शाह जी ने अनवील किया है स्कीम जो कि आठ हज़ार करोड़ रुपए है, किस सेक्टर को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं अमित शाह जी? डिजास्टर मैनेजमेंट, आपदा जो संकट है तो हम उसका प्रबंधन करना चाहते हैं। राजा फेस्टिवल, राजा, ठीक है, ये उड़ीसा में होता है राजा फेस्टिवल। आरबीआई अपना रीजनल ऑफिस खोलेगा, कहाँ पे रीजनल ऑफिस खोलेगा? तो नॉर्थ ईस्ट में नागालैंड में इसको खोला जाएगा। एक किताब लिखी गई है, आ, किताब का नाम है a book title rebel against Raj, western fighter for India's freedom, who has won Elizabeth Longford prize, ठीक है, तो एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज ये किताब का नाम है, अ बुक जिसका नाम है rebel against Raj, western fighters यानी कि जो बाहर मुल्क के लोग थे और हमारे आज़ादी के लिए इन्होंने लड़ाई की, तो ये हैं कौन? तो रामचंद्र गुहा बहुत बड़े हिस्टोरियन हैं, इन्होंने ये किताब लिखी है। Fourth vessel of S V L, fourth vessel, fourth survey vessel, ये इंडियन नेवी ने इसका नाम दिया है संशोधक। तो ये बेसिकली आपका कट्टुपल्ली चेन्नई में इसको बिल्ड किया गया है। ये आपका कौन सा है? Larsen and Toubro, L N T ने इसको लॉन्च किया है।
इकोविरीन हम कर रहे हैं, इकोविरीन भारत और भारत और मालदीव्स के बीच है, भारत में होने वाला है, उत्तराखंड में इसको हो, ये एक्सरसाइज कंडक्ट होने वाला है। Next question, next question guys, doubt होता है यार हमको तुम पे। कौन कौन है अभी तक बनी हुई? ठीक है, तो निधि है, प्राची है, सोनम है, स्टडी लवर है, शैलेश है, गोविंद है, राजू है, श्रेया डोली है, दिशा है, अमित है, कविता है, सोनी, श्रेया डॉली, स्टडी लवर, रानू की, साबिर, अंजलि, देवांशु, राजू, ठीक है, बाकी बाकी लोग कहाँ गए guys? Very less people are there, you are with me. अब तुम लोग हमको छोड़ के चले जाते हो यार बीच में क्लास में, ये अच्छी बात है क्या? संगीता, मुरली मिश्रा जी भी हैं, ठीक है ठीक है, बताओ। टीचर स्टूडेंट को नहीं छोड़ते और स्टूडेंट टीचर को छोड़ के भाग जाते हैं क्लास में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, who has been elected as the chairman of the board of governor international international air transport association. Air transport association में ये पीटर एल्बर्स हैं, पीटर एल्बर्स जो हैं वो यहाँ पे अपॉइंट हुए हैं। हाँ तो ठीक है, कुछ लोग हैं बोले सोने गए होंगे, अच्छा सो सो लो तुम, फिर पहले एग्जाम मत देना, तुम सो ही लो पहले। वर्ल्ड स्क्वॉश चैंपियनशिप ये चेन्नई में होगा, ठीक है। एक स्क्वॉश में एक बच्ची है जो बहुत फेमस हो गई है, आप नाम बताइएगा उनका, ठीक है, बहुत अच्छा खेलती हैं। ICC player of the month मई महीने के लिए कौन बने हैं? तो मई महीने के लिए इनका नाम है हैरी हेक्टर, आयरलैंड के हैं। देखिए आम है, कारी इशाद आम, कारी इशाद आम को जीआई टैग मिला है, कहाँ पे है कारी इशाद आम? कर्नाटका में। CBG operation strength and security ये आपका ऑर्गेनाइज हुआ है इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी द्वारा, ये आपका एयर अरेबियन सी में। Which is the online dredging monitoring system, तो ये आपका लॉन्च हुआ है यूनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है। तो ये बेसिकली इसका नाम है सागर समृद्धि, ठीक है, online dredging monitoring system. Next हम देखेंगे कि इंडियाज मुरली इंडियाज मुरली श्री शेखरन ये फर्स्ट पोजीशन पे आए हैं लॉन्ग जंप में आठ मीटर में, ये थर्ड बेसिकली मतलब थर्ड पोजीशन पे आए हैं, इनका पोजीशन पूछा जा रहा है तो ये थर्ड पोजीशन पे है। ब्लड डोनर डे हम कब मनाते हैं? ब्लड डोनर डे हम चौदह जून को मनाते हैं। भारत में डिजिटल पेमेंट में भारत का रैंकिंग क्या है? भारत का रैंकिंग फर्स्ट पोजीशन पे है, ठीक है। गोल्ड मेडल हमने जीता है, gold medal, who has won gold medal, तो 100 मीटर, 200 मीटर फ्लैंडर कप 2023 एथलीट मीट में यहाँ पे आप देखोगे कि मेर्शिम बेल्जियम में ये गोल्ड मेडल जीत लिया है। किसने जीता है गाइस? तो ये भी जीता है अमलान बॉर्गेन ने, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि डब्ल्यू एच ओ ने फोर ईयर टर्म 2023 से 2027 में नया प्रेसिडेंट चुना है। नया प्रेसिडेंट डब्ल्यू एच ओ में आप देखिएगा, प्लीज़ इसको याद रखिएगा प्लीज़। तो बेसिकली डब्ल्यू एम ओ है ये, सॉरी डब्ल्यू एम ओ यानी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, चार साल के लिए, एच ओ नहीं। तो मेट्रोलॉजिकल में अगर आपको मौसम की, के बारे में कुछ भी जानकारी चाहिए तो please contact doctor Abdullah Al Abdullah Al Mandous. Fine, next question कि middle range ballistic missile Agni one ये टेस्ट फायर किया गया है एक जून को और ये A P J Abdul Kalam island Odisha में इसको टेस्ट फायर किया गया है। टर्किश प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में कौन जीत चुके हैं? टर्की में प्रेसिडेंट कौन बन चुके हैं? इनका नाम है रिसेप तैयप एर्डोग एर्डोगन एर्डोगन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूपीयू का फुल फॉर्म क्या है? यूपीयू का फुल फॉर्म है universal postal union. Next question है एक जून 2023 को कौन who has taken oath as UPSC के यूपीएससी के ऑफिस एंड मतलब सीक्रेसी के, तो यूपीएससी में आप देखिएगा चेयरमैन तो मनोज सोनी जी हैं, प्लीज़ कंफ्यूज मत होइएगा। बाकी विद्युत बिहारी सेवन जो है वो भी यहाँ पे मेंबर बन चुके हैं। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने पहला पहली बार किसी महिला सेक्रेटरी जनरल बनी है, तो इनका नाम क्या है ये आप समझ चुके हैं। तो ये अर्जेंटीना की हैं, इनका नाम है सेलेस्टे सैओलो। तो एक ही क्वेश्चन दो तीन तरीके से आ सकता है। मेन जूनियर एशिया कप 2023 किसने जीत लिया है? तो इसको भारत ने जीत लिया है। भारत ने इस बार बहुत सारे जीते हैं, ठीक है। ओडिशा और बालासोर डिस्ट्रिक्ट में आप देखिएगा तो जो ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था, आपसे पूछा जा रहा है कि कौन कौन से ट्रेन इसमें थे इन्वॉल्व, तो आप देख इसको बता सकते हो। देखिए पटना जनशताब्दी तो था नहीं, तो सी ऑप्शन तो होगा नहीं। मुंबई दिल्ली राजधानी भी नहीं था, तो ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होगा। फिर आप देख सकते हैं कि पूछा जा रहा है चेन्नई बेंगलुरु या बेंगलुरु हावड़ा सुपर, तो शालीमार ट्रेन तो था, तो यहाँ पे देखिएगा शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस था और बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट था, ठीक है। एनवायरनमेंट डे आप मनाते हैं पाँच जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड कंजर्वेशन कांग्रेस, तो किस शहर, which country has won has won the bid to host 2025 world conservation congress, तो ये है यूएई ने इसको बिड किया है। Okay, Asian under 20 athletes championship ये हेल्ड हुआ है कहाँ? तो ये हेल्ड हुआ है साउथ कोरिया में। Okay guys, next question, UAE emerge कर रहा है लार्जेस्ट इन्वेस्टर इंडिया में, ठीक है, बहुत ज़्यादा पैसा दे रहा है। यूएई जो है चौथे पायदान पे आ चुका है, भारत में पैसा देने वाला चौथा सबसे बड़ा देश।
इलीगल वेस्ट डंपिंग ये भारत में कहाँ पे बंद कर दिया गया है? तो अगर आप केरला में है प्लीज़ आप कचरा रोड पे मत फेंकिए, बहुत दिक्कत हो जाएगा। कौन सा आईआईटी है जिसने critical component high efficient cost effective way to electrolyse sea water, sea water से ये पानी निकालेंगे, हाइड्रोजन निकालेंगे और हाइड्रोजन को अपने गाड़ी में चलाएंगे। आईआईटी मद्रास है, इंजीनियरिंग में बेस्ट है आईआईटी मद्रास। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री मोदी जी ने पहला, सबसे पहली बार first ever national training conclave खोला है। International exhibition and convention centre किस शहर में खोला गया है? ये न्यू दिल्ली में खोला गया है। ओके, आज़ादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं, हमारी भाषा हमारा विरासत। तो न्यू दिल्ली में इसको मीनाक्षी लेखी, जो कि हमारी ministry of states and cultural की, उन्होंने इसको इनॉग्रेट किया है। E twenty seven fuel and ethanol blending diesel fuel, तो बेसिकली कौन सा ऐसा कंपनी है जिसने सक्सेसफुली लॉन्च किया है पायलट स्टडी? तो ये बेसिकली कंपनी है हिंदुस्तान पेट्रोलियम। गाइज कैसे काम चलेगा? Are we together, are we together हैं आप लोग क्लास में, है ना? सारे लोग पढ़ रहे हैं, सब कोई पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे। नेक्स्ट हम देखेंगे Narmada hydro electric development corporation. तो Narmada hydro electric development corporation ये कंडक्ट हुआ है 525 मेगावाट पंप्ड स्टोरेज प्रोजेक्ट है, ये मध्य प्रदेश ने इसको यहाँ कंडक्ट कराया है। White paper on economic status, ठीक है, तो अपने स्टेट के बारे में हिमाचल प्रदेश बता रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि गर्ल एम्पावरमेंट मिशन, तो गर्ल एम्पावरमेंट मिशन यहाँ पे एक चार वीक का रेसिडेंशियल वर्कशॉप शुरू होगा, चालीस बच्चियों को यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। एनटीपी, एनटीपीसी कटनी है। वर्ल्ड का पहला डिजिटल गवर्नमेंट बॉन्ड ये इसराइल ने खोला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा कि भारत जो है वो फर्स्ट पे आया है। पांच कंट्री को अगर हम देखें डिजिटल पेमेंट में तो भारत उस पर फर्स्ट पे आया है। भारत के पास 89.5 मिलियन ट्रांजैक्शंस हो चुके हैं। Ministry of information and broadcasting ने अनाउंस किया है सेकेंड एडिशन अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मीडिया सम्मान। ये अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मीडियम मीडिया सम्मान 2023 में भारत को आपसे पूछा जा रहा है कितने सम्मान मिले हैं, तीन कैटेगरी में 33 मिले, ग्यारह ग्यारह ईच मिले, ठीक है, eleven eleven eleven. Okay, next question is secret diaries of Charles Ignatius Sancho. ये किताब है, ठीक है, ये पहला नॉवेल है जो कि किसने लिखा है ये आपसे पूछा जा रहा है, क्योंकि इसको मिल चुका है royal society of literature Christopher Bland पुरस्कार। ये किताब लिखी गई है पैटरसन जोसेफ द्वारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो world the world day against child labour ये किस साल कब मनाते हैं हम? तो हम ये मनाते हैं 12 जून को। और आपके अभी टोटल पता कितने क्वेश्चंस आपने बना लिए हैं? आपने बना लिए हैं 320 क्वेश्चंस। तो एवरीवन एक्सेलेंट, बहुत अच्छा आप लोग कर रहे हैं। थोड़े से क्वेश्चंस और कर लेते हैं क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस तो रिपीटेड भी हैं। फ्रेंच ओपन विमेन सिंगल किसने जीता है? तो नोवाक जोकोविच ने मेन में जीता है, ईगा स्वेतेक ने विमेन में जीता है। ऑस्ट्रेलिया ने अभी जो जीता भारत को हराकर, बहुत लोग रो चुके हैं इस बात पे। Final ICC world test championship ये आपका कहाँ हुआ? ओवल क्रिकेट ग्राउंड में। I am really sorry अगर मैं आपको फिर से याद दिला रही हूँ वो दुखद दिन। इंडिया ने जीत लिया है women hockey junior Asia cup 2023। हमने हरा दिया है कोरिया को, साउथ कोरिया को। नॉर्थ कोरिया से तो कोई खेल ही नहीं सकता है। खैर, तो कौन सा स्टेट गवर्नमेंट है जिसने अनाउंस किया है मंथली पेंशन कि ये पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण को देंगे मंथली पेंशन? हरियाणा है, उत्तर प्रदेश में कंफ्यूज मत कर जाइएगा। लीगल ऐप, लीगल ऐप कौन लेकर आ चुके हैं? तो ये देखिए वेंकट चलैया हैं जिन लीगल ऐप लेकर आ गए हैं। अमित शाह जी ने आठ हज़ार आठ हज़ार करोड़ दे दिए हैं डिजास्टर मैनेजमेंट को। राजा फेस्टिवल होता है उड़ीसा में। आरबीआई ने अपना रीजनल ऑफिस खोला है नागालैंड में। उसके बाद ये जो किताब लिखी गई है ये लिखी गई है रामचंद्र गुहा जी द्वारा, जो कि बता रहे हैं कि वेस्टर्न लोग भी इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किए थे, इसको अवार्ड भी मिल चुका है। संशोधक जो है ये हमारा सर्वे वेसल है, यानी कि जाके देखेगा, चेक करेगा, पेट्रोलिंग करेगा। इसको हमने कट्टुपल्लई चेन्नई में डाला है, लार्सन एंड ट्यूब्रो ने इसको बनाया है। इकोविडिन भारत और मालदीव्स के बीच में उत्तराखंड में होगा। उसके बाद आप देखेंगे कि chairman of the board of governor international air transport association के पीटर एल्ब्रस बने हैं। स्क्वॉश चैंपियनशिप 2023 हमने चेन्नई में किया है। ICC player of the month Harry Harry Tector हैं। जीआई टैग कारी इशाद मैंगो को कर्नाटका में मिला है, अपर कर्नाटका में। CBG operation strength and security, ये तो operation strength and security Arabian Sea में हुआ है। ऑनलाइन ड्रेडरिंग मॉनिटरिंग सिस्टम, ये यूनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल, इसका नाम ही है सागर समृद्धि। मुरली श्री शेखरन जो है वो तीसरे पायदान पे है लॉन्ग जंप में। वो ब्लड डोनर डे जो है वो 14 जून को मनाते हैं हम। डिजिटल पेमेंट में हम नंबर वन आ चुके हैं। ये सारे क्वेश्चन वो पटापट हो रहे हैं, अब इसमें डाउट ही क्या है तुमको? नहीं हो रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है। यूएई जो है वो चौथा सबसे बड़ा इन्वेस्टर हो चुका है। अगर आप रोड पे कचरा फेंकेगा तो फंसीएगा केरला में। और पानी से हाइड्रोजन निकाल लेगा समुद्र के पानी से आईआईटी मद्रास। प्रधानमंत्री मोदी जी ने पहली बार नेशनल ट्रेनिंग कॉन्क्लेव खोला है न्यू दिल्ली में। उसके बाद आज़ादी का अमृत महोत्सव, हमारी भाषा हमारी पहचान मतलब विरासत, मीनाक्षी लेखी जी इसको शुरू कर चुकी है।
इथेनॉल ब्लेंड डीजल फ्यूल, ठीक है, तो ई ट्वेंटी सेवन फ्यूल हम यूज़ कर रहे हैं, हिंदुस्तान पेट्रोलियम ऐसा कर रहा है। Narmada hydro electric development corporation, इसने कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट करा लिया है 525 मेगावाट का पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट। कहाँ पे? तो नर्मदा जो है वो अपना मध्य प्रदेश में इसको करवा, करवाया है, ठीक है। व्हाइट पेपर अपने ही इकोनॉमिक स्टेटस पे हिमाचल प्रदेश बता रहा है। हम 40 बच्चियों को एनटीपीसी कटनी जो है वो एजुकेशन देगा। पहला डिजिटल बॉन्ड इसराइल लेकर आया है। हमने डिजिटल में टॉप किया है, हमारे पास 89.5 मिलियन का डिजिटल पेमेंट है। हमने योगा में 33 अवार्ड्स दिए हुए हैं। उसके बाद ये किताब लिखी गई है पहली बार से, इसका क्वेश्चन का आंसर तुम बताओ। मज़ा नहीं आ रहा है? सारे क्वेश्चंस तो हमने कर ही लिए हैं, क्या कहते हो? हाँ ओके। फिर आप देखिएगा कि royal society of, royal society of literature Christopher Bland, ये पुरस्कार आप सभी को पता है। आंसर किसको, अ, क्या हो जाएगा? अ, पैटरसन जोसेफ। सारे क्वेश्चंस हमने अब ऑलमोस्ट कर लिए हैं। देखिए, अ, इंटरनेशनल चाइल्ड के लिए, चाइल्ड लेबर के लिए 12 जून है, okay. French open women single में ईगा स्वेतेक जीती हैं। आईसीसी में हमने, हम जो हारे हैं वो ओवल क्रिकेट ग्राउंड में हारे हैं, ओवल क्रिकेट ग्राउंड में हारे हैं, इसको याद रखेंगे। Women hockey junior Asia cup हमने जीत लिया है, हमने साउथ कोरिया को हरा दिया है। नेविगेशन फॉर हेलीकॉप्टर्स में भारत जो है उसका परफॉर्मेंस बेस्ट है। Swiss air quality technology camp company जो है मोस्ट पॉल्यूटेड शहर हो गया लाहौर। भारत में एकता अभ्यास, ठीक है, एकता अभ्यास ये कंडक्ट कराया गया है navies of India and which country, तो बेसिकली ये मालदीव्स है। प्रोजेक्ट कुबेर बेंगलुरु में इसको लॉन्च किया गया है, कौन से बैंक ने लॉन्च किया है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। के से नाम ही पता चल रहा है, के फॉर केरला। नालंदा किताब लिखी गई है अभय के द्वारा। हिंदू ग्रुप के जो चेयरमैन है वो निर्मला, निर्मला लक्ष्मण बने हैं। ये क्वेश्चन तो आप बता ही सकते हैं, शकुनी मामा जी, ये गोफी पेंटल इनका नाम है, ठीक है। ब्रेन ट्यूमर दिवस आप 8 जून को मनाते हैं। ये क्वेश्चन का आंसर आप बताएंगे ज-, जल्दी से, I am waiting for your response, ठीक है गाइज। थोड़ा सा और पेशेंस बस, अब we are towards the end, थोड़ा सा और पेशेंस। पूरे मंथ का हमने रिवाइज कर लिया है गाइज। तो सुचित्रा शेखर, सुचिता शेखर हैं।
जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में प्लीज़ इनको याद रखिएगा, बिहार के ही है जनार्दन प्रसाद जी, ठीक है, geological survey of India. Nand Baka milk mission, ये स्कीम जो है ये कौन से स्टेट का है? ये उत्तर प्रदेश का है। वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप, ठीक है, तो चेस चैंपियनशिप में आप बताइएगा first batsman to score a century in finals, तो सेंचुरी इन फाइनल्स जो है ये, अ, ट्रेविस हेड इनका नाम है, ठीक है। बहुत फेमस एंकर रह चुकी दूरदर्शन की, इनका निधन हो गया है, इनका नाम क्या है? गीतांजलि अय्यर इनका नाम है, ठीक है। हाइपरसोनिक मिसाइल फतह, फतह जो है ये ईरान का है। मुथ, मुथमी सेल्वी ये बेसिकली फर्स्ट वुमेन है किस स्टेट की, इस स्टेट की पहली ऐसी महिला है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई की है। तो ये माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाली तमिलनाडु की हैं, ठीक है, तमिलनाडु की हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे नाटो। नाटो ने अभी, अ, डिप्लॉय किया है एयर एक्सरसाइज। हेलो एवरीवन, अभी तक कौन से बच्चे जो हैं वो यहाँ पे बसे हुए हैं उसको देखें। Which country has hosted largest NATO air deployment exercise Air Defender 2023? तो ये एयर डिफेंडर जर्मनी का है, ठीक है। ये क्वेश्चन का आंसर आप देंगे। कौन सा, अ, स्टेट है जो कि कह रहा है पढ़ो और कमाओ, ठीक है, पढ़ो और कमाओ। तो the state is, which state it is? हाँ जी, ओके, तो हैं काफ़ी स्टूडेंट अभी भी हैं बने हुए हैं, that is very good, that is very good, excellent guys, proud of you. तो ये स्टेट जो है वो कह रहा है लर्न एंड अर्न, ये मध्य प्रदेश है। हमने तीन सौ पचहत्तरवा ये क्वेश्चन है, वैसे three hundred and three hundred and seventy fifth question है ये, ठीक है। तो एक्सेलेंट, आपने इतने सारे क्वेश्चंस आपने एक्चुअली बना लिए। वर्ल्ड ओशन डे हम आठ जून को मनाते हैं, ठीक है। तो इंडियन ओरिजिन साइंटिस्ट हैं जिनका नाम क्या है, सिपोन्जा, सिपोन्जा प्राइज इनको मिला है, what is the Spinoza prize, और ये भारत के ओरिजिन के हैं, ठीक है। और ये डच का सबसे बड़ा प्राइज है साइंस में, ये जो, ज्योति, जोईता को गुप्ता को मिला है, जोईता इनका नाम है। तो this is all, we are here with three hundred and seventy five questions. तो हमने टोटल कितने क्वेश्चंस बनाए हैं इसको हम एक बार आपको बता देते हैं। तो ये जो स्लाइड नंबर है, ये पेज है सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी सेवन, अगर हम इसको देख लें तो हाफ फाइन। तो वही हमने यहाँ पे बना लिए गाइज, एक्सेलेंट, बहुत अच्छे। Three hundred and seventy five questions थे यहाँ पे, है ना, मतलब ओवरऑल ऐसे तो बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीटेड थे, तो मान लीजिए कि सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस ऐसे रिपीटेड थे, तो आपने तीन सौ क्वेश्चंस बना लिए। And, uh, one liner, one liner में, क्योंकि मुद्दे तो हम रोज़ ही डिस्कस करते हैं कि क्या है एडिटोरियल और ये सब, तो वन लाइनर में हमने तीन सौ क्वेश्चन जून महीने के बना लिए हैं। सो होपफुली आपको ये सेशन पसंद आएगा।
अब देखिए बहुत जल्दी आपके लिए हम एक क्लास लेकर आ रहे हैं, बताइएगा कमेंट सेक्शन में आपको ये चाहिए या नहीं। तो जनवरी से जून तक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जैसे कि इंपॉर्टेंट 200 क्वेश्चंस को हमने छांट लिया और उसको हम एक बार डिस्कस कर लेंगे। तो इससे इससे फ़ायदा क्या होगा कि आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा वन लाइनर में। तो आप जितने भी ऐसे एग्जाम देंगे जिसमें current affairs के वन लाइनर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कोई भी एग्जाम जिसमें current affairs के वन लाइनर पूछे जाते हैं, वो आपके लिए बड़ा अच्छा हो जाएगा, है ना। सो होपफुली आपको सेशन पसंद आया होगा और आपको पढ़ने में मज़ा आया होगा। This is all about the class. और इस बार हम आज कोई होमवर्क नहीं दे रहे हैं। What I am trying to say, I am trying to say कि प्लीज़ मैक्सिमम आप रिवाइज कीजिए चीज़ों को। आज के सेशन में आप, आज फ्राइडे है तो फ्राइडे, सैटरडे, संडे तीन दिन कुछ भी मत पढ़ो, ठीक है। तीस जून, एक जुलाई, दो जुलाई कुछ भी मत पढ़िए आप लोग। सब लोग क्या करें कि सिर्फ और सिर्फ रिवीजन कीजिए, ओनली एंड ओनली रिवीजन। अभी तक आपने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं, चाहे वो current affairs में हो, चाहे चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट में हो, इस वीकेंड हम क्या करने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करने वाले हैं। So this is all about today's session. All the very best, thank you for the session. जय हिंद। Yes guys.